गुड आफ्टरनून सभी लोगों को मेरा गुड आफ्टरनून। आप लोगों तक मेरी आवाज पहुंच रही है? आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? चलिए ठीक है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं cell cycle check points को। चेक पॉइंट्स में हम लोग जानेंगे कौन कौन से चेक पॉइंट्स हैं, वो किस तरह से फंक्शन करते हैं। इन पॉइंट्स को हम लोग आज डिस्कस करेंगे। सो आज का क्वेश्चन है, सर आप कौन से टॉपिक कवर करते हैं? मैं जितना भी एडवांस बायोलॉजी है मैं उसे कवर करता हूं। बायोकेमिस्ट्री है, मेटाबॉलिज्म है, cell biology, molecular biology, immunology, animal physiology, developmental biology, लगभग ये सारे पोर्शंस कवर कर लेता हूं। चलिए आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं cell cycle check points को। कल मैंने आपको या कल या उससे पहली जो क्लासेस हुई हैं उसमें CDK cyclins के बारे में बताया और कैसे CDK cyclins की एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं उसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया। आज हम लोग cell cycle check points को जानेंगे, ये चेक पॉइंट्स क्या हैं। तो आप पहले तो ये समझ लें, CDK cyclin complexes cell cycle progression में इन्वॉल्व होते हैं, अर्थात हमारी cell division की प्रोसेस को एक फेज से आगे वाली फेज में ले जाते हैं और इस तरह से वन आफ्टर वन फेजेस को कंप्लीट कराते हैं जिससे cell division कंप्लीट हो सके। लेकिन हमारी सेल के पास एक क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है, एक पूरा क्वालिटी कंट्रोल मैकेनिज्म है। जब सेल डिवाइड करती है तो सेल को ये भी मॉनिटर करना है कि हमारे सारे प्रोसेसेस नॉर्मली कंप्लीट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। सपोज यदि यस फेज में cell division है और वहां पर किसी तरह की एरर्स आ रही हैं, रेप्लिकेशन में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो cell division को वहां रोकना पड़ेगा। ट्रांजिएंटली थोड़ी देर के लिए cell division की प्रोसेस को डिले करना होगा। डिले इस वजह से करना है, इससे सेल को समय मिल जाएगा कि वो अपनी उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके और जैसे ही प्रॉब्लम सॉल्व होगी cell cycle आगे फिर बढ़ने लगेगी, फिर प्रोग्रेशन स्टार्ट हो जाएगा।
यदि क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम ना हो तो प्रॉब्लम ये होगी कि डिवीजन के समय कोई भी एबनॉर्मेलिटी आती है तो हम cell division की प्रोसेस को रोक नहीं पाएंगे और इस तरह से वो एबनॉर्मेलिटी डॉटर सेल्स में भी परमानेंटली पहुंचेगी। फ्यूचर में हो सकता है वो अल्टर्ड सेल्स ट्रांसफॉर्म हो जाएं कैंसर सेल में, अर्थात वो सेल्स आगे चल करके कैंसर सेल में बदल सकती हैं, जिससे बॉडी में कैंसर डेवलप हो सकता है और इस वजह से उस पूरे ऑर्गेनिज्म की डेथ हो सकती है। तो आज हम लोग चेक पॉइंट्स को डिस्कस करने वाले हैं। हम लोग क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम को डिस्कस करने वाले हैं। क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम कैसे काम करता है, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स है, कैसे एक्टिवेशन होता है और उनका मेजर रोल क्या है, हम लोग यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो cell cycle check points, आप जैसे यहां पर नाम ही लिखा हुआ है चेक पॉइंट्स, यहां पर चेक पॉइंट का मतलब है मॉनिटरिंग करनी है, चेक करना है डिवीजन की प्रोसेस नॉर्मल है या नहीं है। तो हमारी सेल के पास एक पूरा सेंसिंग सिस्टम है, सेंसर प्रोटीन्स हैं और ट्रांसड्यूसर्स हैं, इफेक्टर प्रोटीन्स हैं जो डैमेजेस को सेंस करती हैं। Then इसके बाद जो ट्रांसड्यूसर्स हैं वो एक्टिवेट होते हैं और then finally उस प्रॉब्लम को, एरर को करेक्ट करने वाली भी प्रोटीन्स हैं, एंजाइम्स हैं। तो cell cycle check points क्या है, कौन कौन से हैं और वो कौन सी प्रोसेसेस को मॉनिटर करते हैं, हम लोग इसको डिस्कस करने चल रहे हैं। जैसा मैंने अभी आपसे कहा कि CDK cyclins की एक्टिविटी को भी कंट्रोल करते हैं। क्यों कंट्रोल करते हैं? क्योंकि CDK cyclins हमारे cell division को कंट्रोल कर रहे हैं। चेक पॉइंट ये इंश्योर करते हैं कि हमारे cell division की जो प्रोसेसेस हैं वो नॉर्मली कंप्लीट हो रही हैं या नहीं हो रही। इन सारे प्रोसेसेस को वो चेक करते हैं। यदि कहीं पर प्रॉब्लम है तो cell division को वो रोक लेते हैं, जिसे हम लोग नॉर्मली cell cycle अरेस्ट भी कहते हैं। cell division को अरेस्ट कर लिया, cell cycle को हाल्ट कर लिया, ट्रांजिएंटली रोक लिया, इस तरह के कई सारे हम लोग स्टेटमेंट यूज करते हैं। In addition to regulation of CDK cyclin CDK's activity, the cells also has CDK cyclin activity के रेगुलेशन के साथ साथ सेल्स के पास है इंट्रिंसिक सर्विलांस मैकेनिज्म। अब आप समझ सकते हैं यहां पर टर्म यूज हो रहा है इंट्रिंसिक, मतलब विद इन सेल।
उसका एक अपना सर्विलांस मैकेनिज्म है called check point pathways that halt, ठीक है, progress of cell cycle if certain things go wrong. अब आप समझ सकते हैं सेल के पास अपना इंट्रिंसिक मतलब खुद का एक सर्विलांस सिस्टम है जो लगातार ये चेक कर रहा है कि cell cycle नॉर्मली प्रोग्रेस हो रही है कि नहीं। यदि कुछ भी गलत हो रहा है, कुछ भी XYZ abnormality detect होती है, तो ये चेक पॉइंट सबसे पहले डिवीजन की प्रोसेस को रोक लेते हैं, प्रिवेंट cell cycle प्रोग्रेशन, आप ये समझ लें। तो चेक पॉइंट सिस्टम का फंक्शन है cell division की प्रोसेस को मॉनिटर करना। यदि कुछ भी गलत आ रहा है, कुछ भी गलत होने वाला है या हो रहा है, तो उसी समय cell division की प्रोसेस को रोक लेना। सबसे पहला पॉइंट, डिवीजन की प्रोसेस को रोक देना। दूसरा फंक्शन, जब प्रोसेस को रोक लिया है तो क्या एबनॉर्मेलिटी थी, उस एबनॉर्मेलिटी को करेक्ट करने के लिए उस रिपेयर सिस्टम को रिक्रूट करना। और तीसरा स्टेप आता है, यदि एबनॉर्मेलिटीज रिपेयर नहीं हो पा रही है, उनको करेक्ट नहीं किया जा पा रहा है, हमारे सिस्टम्स फेल हो रहे हैं उस प्रॉब्लम को करेक्ट करने के लिए, तो फिर एपोप्टोटिक पाथवे को रिक्रूट करना और उस सेल को डेथ की तरफ ले जाना, उस सेल की डेथ को इंड्यूस करना। तो चेक पॉइंट सिस्टम का केवल फंक्शन ये नहीं है कि उन्होंने cell cycle प्रोग्रेशन को रोक लिया जैसे ही डैमेज को डिटेक्ट किया, बल्कि cell cycle check points में जो प्रोटीन्स इन्वॉल्व होती हैं उनके एडिशनल रोल है कि जब cell cycle प्रोग्रेशन को इन्होंने रोक लिया तो इन्हीं का फंक्शन और है कि उस एबनॉर्मेलिटी के अकॉर्डिंग जो रिपेयर सिस्टम है, रिपेयर पाथवेज है, उनको रिक्रूट किया जाए जिससे आकर के उस प्रॉब्लम को वो सॉल्व कर सकें। जैसे उदाहरण के तौर पर यदि एस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन में कोई एरर आ रही है, मिसमैच हो रहा है, तो मिसमैच होने का मतलब है रिपेयर सिस्टम को रिक्रूट किया जाए, मिसमैच रिपेयर सिस्टम रिक्रूट होकर के आए और उस मिसमैचेस को करेक्ट करे। आपको ये ध्यान रखना है। कहने का मतलब यह है check point system cell division को रोकेंगे, साथ में प्रॉब्लम जो भी है उसके अकॉर्डिंग रिपेयर सिस्टम को रिक्रूट करेंगे। और then आपको यह भी ध्यान रखना है कि यदि प्रॉब्लम रिपेयर नहीं हो पा रही है तो cell division को, सेल जो भी सेल डिवाइड कर रही है उसको एपोप्टोटिक पाथवे की तरफ ले जाना, ये भी चेक पॉइंट्स का फंक्शन है। चलिए नीचे आते हैं। Check point pathways function as quality control mechanism. ये क्वालिटी कंट्रोल मैकेनिज्म की तरह फंक्शन कर रहे हैं। यहां पर एक पॉइंट और समझने लायक है, यदि cell division नॉर्मली आगे बढ़ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, तो चेक पॉइंट्स का इंटरफियर डिवीजन में नहीं होगा। आपको ये ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि cell division में आकर के हर एक प्रोसेस में बीच में आकर के इंटरफियर कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। क्वालिटी कंट्रोल मैकेनिज्म का मतलब है कि ये सिस्टम मॉनिटरिंग कर रहा है डिवीजन प्रोसेस की, यदि कुछ भी गलत हो रहा है तो फिर इसका इन्वॉल्वमेंट होगा। नॉर्मल cell division में इसके इन्वॉल्वमेंट की जरूरत नहीं है। Quality control mechanism that contribute to the fidelity of the cell division या cell division cycle. Fidelity मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि उसकी सच्चाई, डिवीजन की जो पूरी प्रोसेस है, ठीक है, उस प्रोसेस में ये क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम की तरह फंक्शन कर रहा है। These pathway become active, आपको ध्यान रखना है, these pathway become active when errors such as chromosomal DNA damage. ये पाथवे एक्टिवेट होते हैं जब ये एरर्स को डिटेक्ट करते हैं, जैसे कि क्रोमोसोमल डीएनए डैमेज है, errors in DNA replication in S phase and abnormal alignment of chromosomes during M phase, जिसे हम लोग प्रो मेटाफेज मेटाफेज कह सकते हैं। वहां पर क्रोमोसोम का अलाइनमेंट यदि सही नहीं हुआ, क्रोमोसोम जो क्रोमोसोमल डीएनए है उसमें डैमेज हो गया, या एस फेज में कोई प्रॉब्लम आ रही है, इस तरह का कोई प्रॉब्लम है तो एक सेकेंड, मैं भी क्लास में हूं, आप बाद में फोन करिए। मोहम्मद हुसैन ने कहा एक्शन पोटेंशियल कब पढ़ाएंगे? मैंने cell division में एक्शन पोटेंशियल, उसमें cell biology के टॉपिक में एक्शन पोटेंशियल पढ़ा दिया है और उसमें मैंने सभी तरह के एक्शन पोटेंशियल को डिस्कस कर लिया था, न्यूरॉन्स की और किस तरह से हार्ट जो हमारी है, हार्ट की मसल्स की और नोडल टिश्यूज की एक्शन पोटेंशियल को डिस्कस किया है। तो काफ़ी पहले मैंने मेम्ब्रेन के टॉपिक में उसको डिस्कस कर लिया था, अब तो हम लोग cell biology में एंड पर हैं। तो मैं यहाँ पर आपको ये बता रहा था किस तरीके से चेक पॉइंट सिस्टम फंक्शन करते हैं। तो यदि क्रोमोसोमल डीएनए में डैमेज है, रेप्लिकेशन एरर्स आ रही हैं, या फिर हमारे क्रोमोसोम्स का प्रॉपर अलाइनमेंट नहीं हो पा रहा है मेटाफेज प्लेट पर, ऐसी कंडीशन में ये सिस्टम एक्टिवेट होते हैं। आपको ध्यान रखना है, जैसे ही एक्टिवेट होते हैं, वंस बिकम एक्टिव, एक बार जैसे ही एक्टिव होंगे They halt cell cycle progression and then cell can use delay to repair the damage or correct the defects. आपको ध्यान रखना है, ये एक्टिव होते हैं जब भी कोई एरर्स को ये डिटेक्ट करते हैं और उसी के साथ ये cell cycle प्रोग्रेशन को रोक लेते हैं, उसे डिले कराते हैं। अब ये डिले कराते हैं, डिले कराने का मतलब हो गया कि सेल को समय मिल गया है कि वो अपनी उस एरर को रिपेयर करे। सेल को समय है कि वो अपनी उस पर्टिकुलर एरर को रिपेयर करे, उस डिफेक्ट को रिपेयर कर ले, और जब वो रिपेयर हो जाएगा तो ये जो प्रिवेंशन था cell cycle रेगुलेशन का, इसको रिलैक्स कर दिया जाएगा और हमारा cell division फिर आगे की तरफ प्रोसेस होने लगेगा। तो ये cell cycle check points का मुख्य उद्देश्य है। आप यहाँ पर ये पढ़ने वाले हैं बेसिकली कि कौन कौन से डैमेजेस हैं जिनको डिटेक्ट करके हमारी cell cycle प्रोग्रेशन रुक जाती है, उसमें कौन कौन सी प्रोटीन्स इन्वॉल्व हो रही हैं और यदि उन प्रोटीन्स में कोई एबनॉर्मेलिटी होती है तो उसके क्या रिजल्ट होंगे। हम लोग इस पॉइंट को भी यहाँ पर ध्यान रखेंगे। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन उठता है कि कौन कौन से चेक पॉइंट्स हैं, उनके नाम क्या हैं। तो यदि मैमेलियन सिस्टम की बात करी जाए तो तीन मेजर चेक पॉइंट्स हैं in mammals, three main cell cycle check points. तीन चेक पॉइंट्स हैं और बहुत ही फेमस हैं, आप उनके बारे में जानते भी होंगे। एक को हम लोग जानते हैं G1S check point, इसको हम लोग G1 check point के नाम से भी जानते हैं। Second is DNA damage check point, DNA damage check point, and third is spindle assembly check point. यदि हम लोग मैमेलियन सिस्टम की बात करेंगे तो तीन मेजर चेक पॉइंट्स हैं जिनको हम लोग पढ़ते हैं। One is G1S check point, second is DNA damage check point and third is spindle assembly check point. यदि आप पूरी प्रोसेस को देखें तो ये वो चेक पॉइंट हैं, या कहें इन चेक पॉइंट्स का उन सेलुलर इवेंट से रिलेशन है जो हमारे cell division के लिए बहुत जरूरी है या उन इवेंट्स का प्रॉपर नॉर्मली कंप्लीट होना जरूरी है। अब आप इस पॉइंट को यहां पर समझें। इन तीनों चेक पॉइंट्स के बारे में मैं पहले आपको बता देता हूं क्या बेसिक्स हैं, उनके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, then उनमें कौन सी प्रोटीन्स इन्वॉल्व होती हैं और प्रॉब्लम क्या है, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। यदि G1S check point की हम लोग बात करें तो cell cycle के अकॉर्डिंग आप इसको समझ सकते हैं। Cell cycle में लेट G1 में जिसे हम लोग रिस्ट्रिक्शन पॉइंट कहते हैं या स्टार्ट पॉइंट, ये रिस्ट्रिक्शन पॉइंट लेट G1 में रिस्ट्रिक्शन पॉइंट को एक बार यदि किसी सेल ने क्रॉस किया तो फिर वो रिवर्स नहीं हो सकती, उसे cell division कंप्लीट करना होगा। अब आपको जरा मैमेलियन सिस्टम के नजरिए से इस पॉइंट को समझना है। पूरे cell division के प्रोसेस में मैंने कई बार इस पॉइंट को यहां पर बोला हुआ है कि मल्टी सेलुलर में cell division को ट्रिगर करते हैं एक्सटर्नल मैसेंजर्स, जिन्हें हम लोग माइटोजन कहते हैं। एक्सटर्नल मैसेंजर्स हैं जिनको हम लोग माइटोजन कहते हैं, वो हमारे cell division की प्रोसेस को ट्रिगर करते हैं। और उसका मैं प्रोसेस भी पढ़ा चुका हूं किस तरह से CDK cyclins की सिंथेसिस होती है। उसमें मैंने आपको बताया कि हमारे माइटोजन रेस MAP के पाथवे को ट्रिगर करते हैं, उसे इनिशिएट कराते हैं, जिससे साइक्लिन डी और CDK4/6 complex की सिंथेसिस हो सके और then cell division आगे बढ़ सके। तो आपको समझना है जो G1S check point है वो लगभग इस स्टेज पर वर्क करता है, रिस्ट्रिक्शन पॉइंट के लेवल पर वर्क करता है। ये चेक पॉइंट ये इंश्योर करता है कि वही सेल्स डिवाइड करें जिनको माइटोटिक स्टिमुलस मिला हुआ है, वो डिवाइड ना करें जिनको स्टिमुलस नहीं दिया गया है। क्योंकि यदि ये सिस्टम यहां पर वर्क नहीं करेगा तो सभी तरह की सेल्स डिवाइड करने लगेंगी और डिवीजन एबनॉर्मल हो जाएगा। तो G1S check point ensure करता है या ये कहें परमिट करता है उन्हीं सेल्स के डिवीजन को जिन्होंने माइटोटिक स्टिमुलस रिसीव किया हुआ है, जिनको ये सिग्नल दिया गया है कि आप डिवीजन करें। जिन सेल्स को माइटोटिक स्टिमुलस नहीं मिलेगा उन सेल्स को ये चेक पॉइंट डिवाइड नहीं होने देगा। आपको ये ध्यान रखना है कौन सा मेजर प्लेयर है इस रेगुलेशन में, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। हम लोग उनके बारे में काफी कुछ पढ़ चुके हैं, बस एक दूसरे नजरिए से उनको पढ़ना है। Second is DNA damage check point. G1 से लेकर के G2 phase तक या M phase, आप समझ सकते हैं M phase में जब हम लोग चलते हैं प्रोफेज में, तो प्रोफेज में हमारे क्रोमोसोम्स बहुत ज्यादा कंडेंस हो जाते हैं, तो कंडेंस हो जाने के बाद उनके डैमेज होने के चांस थोड़े कम होते हैं। लेकिन जब वो रिलैक्स फॉर्म में होते हैं, 30 nm fibre में है, वो बहुत ज्यादा फोल्डेड नहीं है G1 S और G2, और S phase में तो रेप्लिकेशन चल रहा है, डीएनए स्ट्रैंड्स भी एक दूसरे से अलग हो रहे हैं, वहां पर डैमेज होने के चांस ज्यादा हैं। डीएनए डैमेज चेक पॉइंट ये इंश्योर करता है कि cell division के समय हमारे डीएनए मॉलिक्यूल्स का या कहें हमारे क्रोमोसोम्स का फेथफुल रेप्लिकेशन हो और वो विदाउट एनी डैमेज सेग्रीगेट हो डॉटर सेल्स में। अर्थात हमारे डीएनए के लेवल पर आने वाली प्रॉब्लम्स को मॉनिटर करता है डीएनए डैमेज चेक पॉइंट। किसी भी तरह से डीएनए रिलेटेड यदि कोई प्रॉब्लम आती है, कोई डैमेज आ रहा है, कोई डीएनए में एरर आ रही है, ठीक है, ऐसी सिचुएशन में ये चेक पॉइंट हमारे cell division को रोक लेगा और then उसे करेक्ट कराएगा। यदि नहीं करेक्ट करा पाता है तो हमारी सेल इंटर करेंगे एपोप्टोसिस में। स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट है और ये चेक पॉइंट ये इंश्योर करता है कि एनाफेज जब शुरू हो, एनाफेज शुरू होने का मतलब है कि हमारे सिस्टर क्रोमेटिड्स का सेपरेशन हो रहा है। ये इंश्योर करता है कि सारे क्रोमोसोम्स मेटाफेज में आकर के इक्वेटर पर अरेंज हो, मिड पॉइंट पर अरेंज हो। यदि एक भी क्रोमोसोम मिड पॉइंट पर अरेंज नहीं हो पा रहा है तो ये एनाफेज को स्टार्ट नहीं होने देगा, क्योंकि यदि किसी क्रोमोसोम के पहुंचने से पहले कोई क्रोमोसोम है जो मिड पॉइंट पर नहीं पहुंचा है और उससे पहले एनाफेज शुरू हो जाए तो सिस्टर क्रोमेटिड्स अलग हो जाएंगे और एक क्रोमोसोम मिड पॉइंट पर जा रहा है, तब तक सिस्टर क्रोमेटिड्स का सेपरेशन हो गया, वो तो न्यूक्लियस से बाहर ही बना रहेगा। तो देखिए तीन इंपॉर्टेंट चेक पॉइंट्स हैं और इनको आप समझ रहे हैं। मैं इसको सामान्यतः फिर बोल रहा हूं, एक चेक पॉइंट ये इंश्योर करता है कि वही सेल डिवाइड करें जिनको स्टिमुलस दिया गया है डिवीजन का। दूसरा चेक पॉइंट है ये इंश्योर करता है कि जब हमारे cell division की प्रोसेस कंप्लीट हो रही है तो किसी भी तरह का डीएनए डैमेज ना हो और यस फेज में डीएनए का रेप्लिकेशन भी नॉर्मली हो, प्रॉपर कंप्लीट रेप्लिकेशन हो।
ये मॉनिटर करता है। और तीसरा चेक पॉइंट सिस्टम ये मॉनिटर करता है क्या हमारे क्रोमोसोम्स का प्रॉपर सेग्रीगेशन हो रहा है नहीं या नहीं हो रहा है, और ये मॉनिटर करेगा कि हमारे क्रोमोसोम्स का अलाइनमेंट मेटाफेज पर नॉर्मली हुआ है या नहीं हुआ। यदि नहीं हो पा रहा है तो ये एनाफेज स्टार्ट नहीं होने देगा। शायद आप सभी लोग यहां तक समझ पा रहे होंगे। मुझे यस और नो में एक बार जरूर बताएं कि आप सभी लोग यहां तक समझ पा रहे हैं। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं G1S check point के बारे में। तो आगे हम लोग बढ़ रहे हैं, G1S check point के बारे में डिस्कशन करेंगे। यहां पर एक पॉइंट सभी लोगों को ध्यान देना है, ये उन सेल्स के डिवीजन को परमिट करता है जिन्होंने माइटोटिक स्टिमुलस को रिसीव किया हुआ है। मैं इसी पॉइंट को आप सभी लोग पढ़ चुके हैं, दूसरे नजरिए से आपके साथ डिस्कस करने चल रहा हूं और इसके बारे में हम लोग काफी कुछ पढ़ चुके हैं। मैं दो बार इसके बारे में डिस्कशन कर चुका हूं, केवल एक बार आपको समझाना है क्या कॉन्सेप्ट था। माइटोटिक सिग्नल क्या है, माइटोटिक सिग्नल्स के बारे में मैं बता चुका हूं कि माइटोजन्स किसे कहते हैं। मैंने एक टॉप पॉइंट में माइटोजन को भी डिस्कस किया हुआ था।
ऐसे एजेंट जो हमारे cell division को ट्रिगर कर देते हैं, ऐसे मैसेंजर्स या आप कह सकते हैं हार्मोन्स जो हमारे cell division को ट्रिगर करें, उन्हें हम लोग माइटोजन्स कहते हैं। माइटोसिस से इसको माइटोजन नाम दिया गया है। आरटीके फैमिली के रिसेप्टर्स मेनली इनके सिग्नल को कन्वे करते हैं, और आरटीके फैमिली के रिसेप्टर्स कैसे काम करते हैं उसके बारे में मैं ऐसा मानता हूं कि आप लोगों को पता होगा। Hormone binding, receptor dimerization, cross phosphorylation, then phosphorylation and then SS2 domain containing protein का इंटरेक्शन, अर्थात protein protein interaction and assembly of signalling complex and then signal convey होता है। तो जैसे ही बाइंड हुआ हार्मोन, रिसेप्टर का साइटोसोलिक टायरोसिन काइनेज एक्टिवेट हुआ और इसके एक्टिवेशन के साथ ही रेस MAPK pathway activate होता है। और जब रेस MAPK pathway activate होता है, मैं इस कंसेप्ट को पढ़ा चुका हूं आप लोगों को, तो जुनफॉस्मिक ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर्स और जुनफॉस्मिक के साथ ही सिंथेसाइज होते हैं cyclin D, CDK4, CDK6। देखिए ये वो कॉम्प्लेक्स है जो सिंथेसाइज हुआ माइटोटिक सिग्नल के रिस्पॉन्स में। जब ये कॉम्प्लेक्स सिंथेसाइज हो जाता है तो इसका फंक्शन क्या है, ये फास्फोराइलेट करता है पीआरबी को, प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा को, और जैसे ही पीआरबी को फास्फोराइलेट करता है तो फ्री हो जाता है E2F, और जब E2F free हो जाएगा तो cyclin E, cyclin A, CDK2 की सिंथेसिस होगी और cell division आगे प्रोग्रेस करेगा। आप इस पॉइंट को सभी लोग समझ पा रहे होंगे। Cell cycle progression, अब सभी लोग इस पॉइंट को समझिएगा कि माइटोटिक सिग्नल जैसे ही सेल को मिलता है, मैं उन सेल्स की बात कर रहा हूं जिनका डिवीजन परमिट किया जाएगा, ये चेक पॉइंट परमिट करता है division of those cells which receive mitotic signal, जिनको माइटोटिक सिग्नल मिला हुआ है। ये माइटोजन है, जैसे ही रिसेप्टर के साथ बाइंड हुआ, रेस MAP के पाथवे एक्टिवेट हुआ, जुनफॉस्मिक ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर्स सिंथेसाइज हुए और इन ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर्स के रिस्पॉन्स में साइक्लिन डी और CDK4/6 की सिंथेसिस होती है, आप समझ सकते हैं। और ये कॉम्प्लेक्स टारगेट करता है पीआरबी को, जैसे ही पीआरबी को फास्फोराइलेट करेगा इसका इनएक्टिवेशन हो जाएगा और पीआरबी इनएक्टिव होते ही E2F release होगा और E2F के रिस्पॉन्स में साइक्लिन E CDK2 synthesise होगा।
मैंने आपको बताया था कि नॉर्मली CDK का कंसंट्रेशन सेल में एक कांस्टेंट बना रहता है, कांस्टेंट कंसंट्रेशन रहता है, लेकिन E2F additional CDK की सिंथेसिस को ट्रिगर करता है। तो अब आप समझ सकते हैं जैसे ही cyclin E CDK2 complex assemble होगा, हमारा cell division रिस्ट्रिक्शन पॉइंट को क्रॉस करके यस फेज में आएगा, क्योंकि आप सभी लोग समझते हैं इस लेवल पर आकर के साइक्लिन ई और CDK2 function करता है और ये सिंथेसाइज हो चुका है, अर्थात रिस्ट्रिक्शन पॉइंट को हम लोग क्रॉस कर लेंगे। अब जरा दूसरी तरफ ध्यान दें, जिन सेल्स को माइटोटिक सिग्नल मिला नहीं है, जिन सेल्स को माइटोटिक सिग्नल नहीं मिला है, उनका क्या होगा? उनका रहस्यमय पीके पाथवे एक्टिवेट नहीं होगा, जुन फॉस्मिक ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर सिंथेसाइज नहीं होंगे, साइक्लिन डी CDK4/6 synthesise नहीं होगा। ऐसी कंडीशन में PRB को इनएक्टिवेट नहीं कर पाएंगे, E2F release नहीं होगा, cell cycle प्रोग्रेशन नहीं होगा। अर्थात नॉर्मली जिन सेल्स को माइटोटिक सिग्नल नहीं मिला है, आप सभी लोग यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये तो जीवन की कहानी थी। जीवन से यस फेज में अर्थात रिस्ट्रिक्शन पॉइंट को क्रॉस करने में, रिस्ट्रिक्शन पॉइंट को क्रॉस कर लिया, इसका मतलब कमिटमेंट हो गया cell division का। इस पॉइंट को ध्यान रखना है, जीवन में कोई कमिटमेंट नहीं है, जीवन में तो तैयारी चल रही है, लेकिन यदि रिस्ट्रिक्शन पॉइंट को क्रॉस कर लिया तो कमिटमेंट हो गया। यहां पर सभी लोग ध्यान देंगे, रिस्ट्रिक्शन पॉइंट को क्रॉस करने का मतलब है cell division का कमिटमेंट हो गया है, अब ये रिवर्स नहीं हो सकता है। और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है साइक्लिन ई CDK2। अर्थात यदि किसी सेल में साइक्लिन ई और CDK2 assemble हो गया तो अब cell division वापस नहीं आएगा, उसे कंप्लीट करना होगा। अब उसी पॉइंट पर फिर आते हैं। अब जरा ध्यान दें, इस पूरे प्रोसेस को इनहिबिट कौन कर रहा है? PRB, protein retinoblastoma इसको इनहिबिट कर रहा है, क्योंकि प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा E2F की एक्टिविटी को सप्रेस किए है। जब तक E2F free नहीं होता है, साइक्लिन ई और CDK2 complex assemble नहीं होगा, cell cycle प्रोग्रेस नहीं कर पाएगी। तो हम जब G1S restriction point, G1S check point को पढ़ते हैं, तो इस चेक पॉइंट का सबसे इंपॉर्टेंट प्रोटीन यदि कोई है तो प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा है। अब आप समझ सकते हैं जिन सेल्स में प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा इनएक्टिव नहीं होता है उनमें cell division नहीं होगा। अब दूसरे पार्ट को समझ लीजिए, यदि किसी सेल का प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा नॉन फंक्शनल हो जाए, पीआरबी नॉन फंक्शनल हो, फंक्शन ही ना कर पा रहा हो, ऐसी सिचुएशन में E2F inhibit नहीं होगा और E2F normal से ज्यादा वर्क करेगा, माइटोटिक सिग्नल हो या ना हो तब भी ये cell division की प्रोसेस को ट्रिगर कर देगा, ये cell cycle प्रोग्रेशन को ट्रिगर करेगा। मोस्ट ऑफ कैंसर्स में देखा गया है पीआरबी का इनएक्टिवेशन, अर्थात पीआरबी यदि इनएक्टिव होगा तो कैंसर डेवलप होने के चांस ज्यादा हैं, क्योंकि cell division को रोकना आसान नहीं होगा। आप सभी लोग यहां तक समझ पा रहे होंगे? क्या आप सभी लोग यहां तक समझ रहे हैं? ठीक है, सभी लोग यस बोल रहे हैं। चलिए, तो यहां पर मैं अब थोड़ा सा कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर रहा हूं, आप सभी लोग इस पॉइंट को समझेंगे। PRB is the key protein in the G1S checkpoint. अब यहां पर सभी लोग कुछ पीआरबी से एप्लीकेशन समझ लो। ये प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा है और रेटिना से आप समझ सकते हैं ये प्रोटीन यदि डिफेक्टिव होगी, इसका थोड़ा रिलेशन समझ लो, यदि ये प्रोटीन डिफेक्टिव होगी तो कुछ बहुत सारे ट्यूमर्स डेवलप होते हैं और उन ट्यूमर्स को जो हमारी रेटिना है उनमें कई सारे ट्यूमर्स डेवलप हो जाते हैं। अदर टिश्यूज में भी ट्यूमर्स डेवलप हो जाते हैं, लेकिन सबसे पहले ये रेटिनल टिश्यू में इसका रिलेशन खोजा गया था, इस वजह से इसको हम लोग रेटिनोब्लास्टोमा अर्थात रेटिना के ट्यूमर से रिलेट कर दिया इस प्रोटीन को और नाम हो गया प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा। लेकिन आप समझ सकते हैं जिस सेल में पीआरबी डिफेक्टिव होगा, ये प्रोटीन डिफेक्टिव होगी, उस सेल्स के पास डिवीजन करने के चांस बहुत ज्यादा है, वो एबनॉर्मली डिवाइड होने के चांस बहुत ज्यादा है। कभी भी किसी भी समय उस इंडिविजुअल की लाइफ में वो सेल्स एबनॉर्मली डिवाइड करना शुरू कर सकती हैं, जिससे कैंसर डेवलप हो सकता है। इस वजह से G1S check point में इंपॉर्टेंट प्रोटीन है प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा। इस प्रोटीन से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और कई बार पूछे गए हैं। एज ए स्टूडेंट आप जानिए कि प्रोटीन से क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, आप जरा सभी लोग यहां पर ध्यान दें, प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा की दो फॉर्म है। पीआरबी के दो अलग अलग फॉर्म हो सकते हैं। एक फॉर्म इसका फास्फोराइलेटेड है और एक unphosphorylated. Unphosphorylated and second is phosphorylated. कल भी मैंने इस पॉइंट को डिस्कस किया हुआ था और इससे भी आप रिलेट कर सकते हैं। तो पीआरबी से क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है, यदि किसी सेल का प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा अनफॉस्फोराइलेटेड है, अनफॉस्फोराइलेटेड का मतलब है वो एक्टिव फॉर्म में है, ऐसी सिचुएशन में क्या cell division होगा या वो पर्टिकुलर सेल डिवाइड करेगी या नहीं करेगी, इस तरह के क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है जब तक पीआरबी अनफॉस्फोराइलेटेड होता है ये एक्टिव रहता है और ये E2F को इनहिबिट किए रहता है, इस तरह से सेल साइकिल प्रोग्रेशन नहीं होगा। लेकिन यदि ये फास्फोराइलेट कर दिया जाए तो ये इनएक्टिव हो जाता है, E2F free हो जाता है। इससे एप्लीकेशन भी हो सकते हैं। हमारा एग्जामिनर कह सकता है कि पीआरबी की जीन में म्यूटेशन हो गया है और उस म्यूटेशन की वजह से वो फास्फोराइलेट ही नहीं होता है, अर्थात उसका परमानेंट फास्फोराइलेशन किसी भी इस स्टेज पर आकर के हो ही नहीं पाएगा, मतलब वो परमानेंटली अनफॉस्फोराइलेटेड स्टेट में रहेगा। ऐसी कंडीशन में cell division की वो प्रोग्रेस नहीं होने देगा, cell division नहीं होने देगा। अर्थात ये ट्यूमर से रिलेशन से पूछा जाए तो ट्यूमर फॉर्मेशन की चांस को बहुत रिड्यूस कर देगा, नहीं होने देगा। अपोजिट करते हैं इसको, यदि पीआरबी फास्फोराइलेट हो जाए और ये इसका डिफॉस्फोराइलेशन ना हो, अर्थात फॉस्फेट हमेशा इसके साथ लगा रहे, तो ये इनएक्टिव बना रहेगा, E2F active रहेगा। ऐसी सिचुएशन में cell division के चांस बढ़ जाएंगे, अर्थात ट्यूमर फॉर्मेशन के चांस भी बढ़ जाएंगे। आपको ये ध्यान रखना है। तो प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा से रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो यहां पर कॉन्सेप्ट क्या था, जो G1S check point है ये इंश्योर करता है वही सेल्स डिवाइड करें जिनको सिग्नल मिला है, और जिनको सिग्नल नहीं मिला है वो डिवाइड ना करें। और इस चेक पॉइंट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा। इस प्रोटीन को हम लोग ट्यूमर सप्रेसर प्रोटीन भी कहते हैं और इसकी जीन को ट्यूमर सप्रेसर जीन कहते हैं। जब हम लोग कैंसर पढ़ते हैं तो ट्यूमर सप्रेसर जीन्स और प्रोटो ऑन्कोजीन्स के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। Loss of function in tumour suppressor genes is associated with cancer development, आपको ध्यान रखना है। तो यदि पीआरबी नॉर्मल है तो ट्यूमर डेवलप होने के चांस कम है, अर्थात ये प्रोटीन ट्यूमर के फॉर्मेशन को सप्रेस किए, इस वजह से इसे ट्यूमर सप्रेसर कहते हैं। और जब तक ये नॉर्मल रहेगा ये एबनॉर्मल cell division को परमिट नहीं करेगा, और जब ये म्यूटेट हो जाएगा, ये फंक्शन नहीं कर पाएगा, तभी एबनॉर्मल डिवीजन हो सकता है। आपको इस तरह से ध्यान रखना है। क्या सभी लोग इस पॉइंट को समझ पाए हैं, जीवन चेक पॉइंट को समझ पाए हैं? ठीक है, सभी लोगों ने यस बोला हुआ है। तिवारी जी ने भी लिख दिया है यस सर। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और दूसरा इंपॉर्टेंट चेक पॉइंट मैं आपको पढ़ाने चल रहा हूं, जिसे हम लोग नाम देते हैं डीएनए डैमेज चेक पॉइंट। इसके बारे में हम लोग पढ़ने चल रहे हैं। मैं यहां पर आपको डीएनए डैमेज चेक पॉइंट पढ़ाने वाला हूं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी बनते हैं। अब वो डीएनए डैमेज चेक पॉइंट का रोल क्या है, ये चेक पॉइंट किस तरह के रिलेशन में है और cell division को कब रोकेगा।
ये क्वेश्चन हो सकता है। तो आपको एज ए स्टूडेंट ध्यान रखना है, डीएनए डैमेज चेक पॉइंट का फंक्शन है पूरे cell cycle में ये चेक करना, ये मॉनिटर करना कि डीएनए के लेवल पर कोई एबनॉर्मेलिटी तो नहीं आ रही है। यहां पर डीएनए के लेवल की एबनॉर्मेलिटी को आप समझ लीजिए, जैसे हम जीवन में हैं और जीवन में कोई डैमेज हो गया, डीएनए डैमेज आप लोग जानते हैं कई अलग अलग तरह के हो सकते हैं, वो डबल स्टैंडर्ड होते हैं, सिंगल स्टैंडर्ड होते हैं, सिंगल स्टैंडर्ड में भी बेस मॉडिफिकेशन हो सकता है, बेस चेंज हो सकते हैं, कई अलग अलग तरह के जो हम लोग मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में पढ़ते हैं। तो ये चेक पॉइंट जीवन से लेकर के और हमारी जो मेटाफेज है, आप समझ सकते हैं पूरी cell cycle में इसका फंक्शन है ये मॉनिटर करना कि कहीं डीएनए से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। अब वो प्रॉब्लम क्या हो सकती है, जैसे हमारा क्रोमोसोमल डीएनए कहीं डैमेज हो जाए, यस फेज में प्रॉपर रेप्लिकेशन ना हो रहा हो, रेप्लिकेशन से रिलेटेड कोई एरर आ रही हो, इन सारी एरर्स को मॉनिटर करना। और यदि इसने उन्हें मॉनिटर कर लिया, इसने डिटेक्ट कर लिया कोई प्रॉब्लम है, तो उसी समय cell cycle प्रोग्रेशन को रोक लेना, cell division को रोक लिया। रोकने के बाद ये रिक्रूट करेगा रिपेयर सिस्टम्स को, वो आएंगे इसको रिपेयर करेंगे और जैसे रिपेयर हो जाएंगे और फिर ये प्रोसेस आगे बढ़ जाएगी। तो चलिए हम लोग इस पॉइंट को आगे बढ़ रहे हैं। तिवारी जी ठीक आ चुके हैं, कुछ लोग तिवारी जी पर कमेंट कर रहे हैं, वो उचित नहीं है। तो इस पॉइंट के लिए हम लोग लिख सकते हैं this check point ensure faithful replication and normal, या हम लोग कह सकते हैं, देखिए एक तो रेप्लिकेशन फेथफुल होना चाहिए, कई बार रेप्लिकेशन से रिलेटेड एरर्स होती हैं, कोई भी सिस्टम परफेक्ट नहीं हो सकता है, ऐसा नहीं कि हर एक सिस्टम परफेक्ट है, रेप्लिकेशन की एरर्स भी परमानेंट हो जाती हैं, म्यूटेशंस आ जाते हैं, लेकिन ये बहुत रेयर केसेस होते हैं, नॉर्मली अपीयर नहीं होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जो चेक पॉइंट सिस्टम है वो परफेक्ट है, बहुत जो है कई बार जब मैं शुरू में डिवीजन पढ़ा रहा था एनुप्लाइडी को लेकर के कई बार कुछ लोगों ने क्वेश्चन पूछे हुए थे। तो स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट में हम लोग एनुप्लाइडी पॉइंट को डिस्कस करेंगे कि कैसे एनुप्लाइडी हो जाता है, एबनॉर्मल सेग्रीगेशन क्रोमोसोम्स का होगा। तो जब हम स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट में आएंगे तो वहां पर आपको ध्यान रखना है क्रोमोसोम्स का प्रॉपर सेग्रीगेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसे मॉनिटर करना है। अभी डीएनए डैमेज चेक पॉइंट को हम लोग पढ़ रहे हैं तो दोनों में थोड़ा सा क्या अंतर होता है इसको भी आप एक बार जान लें, क्योंकि स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट में भी क्रोमोसोम्स का रिलेशन है और डीएनए डैमेज चेक पॉइंट में भी क्रोमोसोम का मतलब हमारा डीएनए है। तो जब हम इस पॉइंट इसको लेकर के आते हैं डीएनए डैमेज, तो नाम ही इसका डीएनए डैमेज, और डैमेज रेप्लिकेशन एरर्स भी एक तरह के डैमेज हैं, समझ पा रहे हैं। तो हमारे डीएनए का फेथफुल रेप्लिकेशन आपको ध्यान रखना है, एक तो इसको मॉनिटर करना है, दूसरा इसको डैमेजेस को डिटेक्ट करना है, इसको डैमेजेस को भी डिटेक्ट करना है। और डैमेजेस डबल स्टैंडर्ड हो सकते हैं, सिंगल स्टैंडर्ड भी हो सकते हैं, दोनों तरह के हो सकते हैं, उनको भी देखना है कि कहीं उस तरह की प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, ठीक है। तो this check point ensure faithful replication and undamaged DNA, या हम लोग कह सकते हैं अनडैमेज्ड। तो यहाँ पर एक पॉइंट और इस तरह से बनता है जिसको मैं थोड़ा साइड में समझाना चाहूंगा क्रोमोसोम से रिलेटेड। जब हम लोग यस फेज में आते हैं तो यस फेज में जो हमारे क्रोमोसोम्स हैं वो रेप्लिकेट हो रहे हैं। जीवन में जाएंगे तो इस तरह से हैं, और जब हम यस फेज लगभग कंप्लीट करने वाले होंगे तो हमारे डीएनए रेप्लिकेट कर चुके होंगे, ठीक है। ये एक रेप्लिकेटेड क्रोमोसोम है जो सिस्टर क्रोमेटिड से। जब हम लोग डीएनए रेप्लिकेशन पढ़ते हैं तो उस समय हमारे क्रोमोसोम, हमारे DNA strands, double stranded DNA है, उसके डीएनए स्ट्रैंड्स एक दूसरे से अलग होते हैं और उनका कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए स्ट्रैंड सिंथेसाइज होता है रेप्लिकेशन के समय जब हम लोग आते हैं। तो कई बार जब हम लोग फेथफुल रेप्लिकेशन की बात करते हैं तो जर्म सेल्स में उस पॉइंट को थोड़ा हम लोग अलग जा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप समझ लें हमारी रेप्लिकेटिंग मशीनरी परफेक्ट नहीं होती, जो कन्वेंशनल रेप्लिकेटिंग मशीनरी है वो परफेक्ट नहीं होती, हमारे टीलोमियर्स को रेप्लिकेट नहीं कर पाती हैं।
इस वजह से हमें एडिशनल एंजाइम की जरूरत होती है, जिसे हम लोग टीलोमरेज एंजाइम कहते हैं, जो हमारे एंड का रेप्लिकेशन करता है, जिसे हम टीलोमियर रेप्लिकेशन कहते हैं। टीलोमरेज एंजाइम का अपना कैरेक्टर है, वो कैसे रेप्लिकेट करता है उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो यहाँ पर फेथफुल का मतलब ये नहीं है कि वहां पर कुछ प्रॉब्लम है। फेथफुल का मतलब है कि यदि सोमेटिक सेल की बात करें तो वहां पर एक्टिव नहीं होता है टीलोमरेज एंजाइम, जो रेप्लिकेशन है वो नॉर्मल होना चाहिए। और जर्म सेल्स की बात करेंगे तो वहां पर टीलोमरेज एंजाइम एक्टिव है। बहुत सारी हमारी ऐसी सेल्स हैं जहां पर टीलोमरेज एंजाइम एक्टिव रहता है और ऐसी कंडीशन में वो हमारे एंड का रेप्लिकेशन प्रॉपर करता है। तो यहाँ फेथफुल का मतलब है कि जो एंड रेप्लिकेशन है, प्रॉब्लम है, उसे भी सॉल्व कर लिया जाए जिन सेल से रिलेटेड है। यदि ऐसा नहीं होता है, जो हमारी सोमेटिक सेल्स हैं उनमें टीलोमरेज एंजाइम एक्टिव नहीं होता है, इस वजह से हमारे एंड रेप्लिकेट नहीं हो पाते हैं। इसी के साथ जितने जैसे जैसे cell division होता रहता है, हमारे एंड डीएनए के, जिन्हें हम टीलोमियर्स कहते हैं, वो छोटे होते जाते हैं। और इस टीलोमियर शॉर्टनिंग को भी डिटेक्ट करते हैं हमारे repair systems, DNA repair system as a DNA damage, और cell division की प्रोसेस को रोक देते हैं। तो यहां पर केवल डीएनए के रिलेशन से केवल ये नहीं कि फेथफुल रेप्लिकेशन एक बड़े कॉन्सेप्ट को, क्योंकि मैं यहां पर आपको डीएनए डैमेज नहीं पढ़ा रहा हूं, इस वजह से थोड़ा मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट होंगे कि इन पॉइंट को रिलेट नहीं कर पा रहे होंगे कि इनका रिलेशन कितना है। यहां पर मैंने एक सिंपल सा पॉइंट लिख दिया है, लेकिन इसके रिलेशंस कितने आ रहे हैं वो आप डीएनए डैमेज और रिपेयर से समझ सकते हैं। मुझे लग रहा है क्या आप सभी लोग यहां तक इस पॉइंट को जो मैं बोल रहा हूं समझ पा रहे हैं? क्योंकि इन पॉइंट्स को हम लोग मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में पढ़ते हैं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिन्होंने अभी रिपेयर या डैमेजेस नहीं पढ़े होंगे, उनको थोड़ी हो सकता है प्रॉब्लम आ रही हो, लेकिन फिर भी जो मैं बताना चाहता हूं क्या आप लोग यहां तक समझ पा रहे हैं? ठीक है, सभी लोग यहां पर यस बोल रहे हैं। तो faithful replication and undamaged the segregation of chromosomes. Chromosomes का सेग्रीगेशन भी तो जब हमारा cell cycle process proceed करेगा G1 से S phase, S से G2 और then हम लोग पहुंचेंगे माइटोटिक फेज में, तो उस पूरी ड्यूरेशन में ये सिस्टम काम करेगा कि हमारे जो क्रोमोसोम्स हैं वो अनडैमेज्ड फॉर्म में ही आगे की फेज में पहुंचे और then उनका प्रॉपर सेग्रीगेशन हो, तब भी वो अनडैमेज्ड हो, अर्थात उनमें डैमेज ना हो। एस फेज में जब पहुंचेंगे तो वहां पर भी डैमेज ना हो, यदि डैमेज हो गया है तो वो रिपेयर सिस्टम को रिक्रूट करेंगे और साथ में प्रॉपर रेप्लिकेशन हो, फेथफुल रेप्लिकेशन हो। तो यहां पर दो रिलेटेड पॉइंट हो गए, एक तो डैमेज नहीं होना चाहिए और दूसरा रेप्लिकेशन भी हो तो फेथफुली रेप्लिकेशन हो। दोनों पॉइंट्स को यहां पर हम लोगों ने एक साथ लिख लिया है और इनके मायने शायद आप सभी लोग समझ पा रहे होंगे। तो ये इसका फंक्शन है। अब क्वेश्चन उठता है कि ये सिस्टम कैसे काम करता है, ये एक्टिवेट कैसे होता है, ये सिस्टम कैसे एक्टिवेट होगा और फंक्शन कैसे करेगा, इसको भी आपको समझना है। जैसे ही कोई डीएनए डैमेज डिटेक्ट होता है, आप समझ सकते हैं DNA damage check point pathway become active when detect any DNA damage, या मैं आगे एनी टाइप भी लगा सकता हूं, any type of DNA damage. यदि किसी भी तरह का डीएनए डैमेज ये डिटेक्ट करते हैं तो ये एक्टिव हो जाएंगे, अर्थात ये सिस्टम एक्टिव हो जाएगा यदि किसी भी तरह का डीएनए डैमेज डिटेक्ट हुआ। और जैसे ही एक्टिव होगा and then prevent progression of cell cycle. देखिए यहां पर क्वेश्चन ये उठ रहा है कि जैसे ही डीएनए डैमेज होगा ये सिस्टम cell cycle प्रोग्रेशन को रोक देगा। G1S check point में हम लोगों ने देखा जिन सेल्स को माइटोटिक स्टिमुलस नहीं मिलेगा वो रेटिनोब्लास्टोमा प्रोटीन को इनहिबिट नहीं कर पाएंगे, और जब तक रेटिनोब्लास्टोमा इनहिबिट नहीं होगा, E2F free नहीं होगा, cell division आगे नहीं जाएगा। अब आता है जैसे ही डीएनए डैमेज होगा, DNA damage check point activate होगा।
और जब ये एक्टिवेट होगा तो ये cell cycle प्रोग्रेशन को रोक लेगा। कैसे रोक लेगा तो आपको उसको भी समझना है। तो एक इंपॉर्टेंट स्टेप आप लोग पढ़ चुके हैं cell cycle रेगुलेशन में। जब हम लोग अपने CDK की बात कर रहे हैं, CDK और CDK के साथ बाइंड रहते हैं cyclins. CDK cyclin complex है और इस CDK cyclin complex के साथ एक इनहिबिटरी फॉस्फेट लगा होता था, जिसको मैंने कल बताया टायरोसिन रेसिड्यू पर इनहिबिटरी फॉस्फेट था। इस इनहिबिटरी फॉस्फेट को आप यहां पर मैं लगा दे रहा हूं, ये इनहिबिटरी फॉस्फेट था टायरोसिन रेसिड्यू पर और थ्रियोनिन पर एक्टिवेटिंग फॉस्फेट लगा था, कल हम लोगों ने डिस्कस किया। यहां से इनहिबिटरी फॉस्फेट को रिमूव करने का फंक्शन था CDC25। CDC25 phosphatase enzyme था जो इनहिबिटरी फॉस्फेट को रिमूव करता था, और जैसे ही इनहिबिटरी फॉस्फेट रिमूव होता था CDK cyclin complex activate हो जाता है, जिसमें मैंने आपको कैक और V1 के बारे में पढ़ाया हुआ था। आप सभी लोग उसको समझ पा रहे होंगे और उम्मीद है सभी लोगों को याद होगा जो कल मैंने आपको पढ़ाया हुआ था। तो CDK cyclins के एक्टिवेशन में CDC25 phosphatase enzyme का इंपॉर्टेंट रोल है। ये CDK पर लगे हुए इनहिबिटरी फॉस्फेट को रिमूव करता है, जिससे CDK cyclin complex activate हो सके। डीएनए डैमेज चेक पॉइंट सीधे सीधे CDC25 की एक्टिविटी को इनहिबिट कर देता है। आप सभी लोगों को यहां पर ध्यान देना है, DNA damage check point CDC25 phosphatase की एक्टिविटी को सप्रेस कर देता है। तो जैसे ही CDC25 activity suppress होगी, इनहिबिटरी फॉस्फेट रिमूव नहीं हो पाएगा और CDK cyclin complex inhibit रहेगा, वो एक्टिव नहीं होगा। और जब ये एक्टिव नहीं होगा तो cell cycle प्रोग्रेशन भी रुक जाएगा। तो आप यहां पर इस तरह से इसको रिलेट करिए, मैं भी डिटेल में भी इसके बारे में बताता हूं। जैसे ही कोई डीएनए डैमेज होगा, ये हमारा डीएनए है और डीएनए में डैमेज होगा, डैमेज के साथ ही एक्टिवेशन होगा चेक पॉइंट का, DNA damage check point activate होगा। और डीएनए डैमेज चेक पॉइंट क्या करते हैं, ये नॉर्मली आप समझ सकते हैं CDC25 की एक्टिविटी को सप्रेस कर देते हैं और सप्रेस करने के साथ ही ये CDK के एक्टिवेशन को रोक देंगे। आप सभी लोग इस नॉर्मल पॉइंट को यहां तक समझ पा रहे हैं। मैंने अभी ओवरऑल बता दिया है कैसे क्या एक्टिवेशन होगा, कौन सी प्रोटीन, इसको हम लोग अभी पढ़ने चल रहे हैं। क्या आप यहां तक समझ पा रहे हैं सभी लोग?
क्या सभी लोग यहां तक समझ पा रहे हैं? विवेक, वर्षा, पूनम, प्रीति, सुहास, रंजना, वर्षा, मोहित, ठीक है, सभी लोग यस बोल रहे हैं। चलिए हम लोग इसको थोड़ा डिटेल में डिस्कस करने चलते हैं कि क्या कॉन्सेप्ट है और कैसे ये सिस्टम काम करता है। हम लोग उन पॉइंट को डिस्कशन करने चल रहे हैं। तो अब आप सभी लोगों को ध्यान देना है कि ये सिस्टम कैसे काम करता है, कैसे डिटेक्शन करेगा, कौन सी प्रोटीन्स इन्वॉल्व होंगी और उनके और क्या एडिशनल रोल हो सकते हैं, इन पॉइंट को डिस्कस करेंगे। ये हमारा डीएनए है और डीएनए में दो तरह के डैमेज हो सकते हैं। आप समझ सकते हैं, double stranded DNA damage and second is single stranded DNA damage. क्या आप लोग मुझे जवाब दे सकते हैं, error free double stranded DNA damage को रिपेयर करने के लिए कौन सा पाथवे यूज किया जाता है? आप सभी लोग मुझे जवाब देंगे, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेजेस को एरर फ्री रिपेयर करने के लिए कौन सा रिपेयर पाथवे यूज किया जाता है? मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में आपके एग्जाम में बहुत कॉमनली पूछा गया है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेजेस को एरर फ्री रिपेयर करने के लिए कौन सा रिपेयर पाथवे यूज करते हैं? तिवारी जी, कोमल का आंसर होमोलॉगस रिकॉम्बिनेशन, होमोलॉगस आनंद भी homologous recombination, Varsha homologous, Arun Maurya homologous recombination.
Vivek homologous recombination, Preeti homologous recombination, Hansu Sharma, Hansu Sharma ने लिखा है NER मतलब nucleotide excision repair, Mohit Tiwari homologous recombination, Saumya Dikshit homologous recombination. चलिए सभी लोगों ने सही आंसर दिया है, केवल हंसू शर्मा ने आंसर गलत दिया है अभी तक। हंसू ने न्यूक्लियोटाइड एक्सिशन रिपेयर लिखा हुआ है, तो हंसू आपको ध्यान रखना है, न्यूक्लियोटाइड एक्सिशन रिपेयर यूज करते हैं सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए डैमेजेस में, और स्पेशली उन डैमेजेस में जो डीएनए के नॉर्मल स्ट्रक्चर को डिस्टॉर्ट करते हैं। न्यूक्लियोटाइड एक्सिशन रिपेयर और बेस एक्सिशन रिपेयर में बेसिक डिफरेंस यही होता है कि base excision repair minor DNA damages को करेक्ट करता है और nucleotide excision repair large scale DNA damages को रिपेयर करता है। लेकिन ये जो डैमेज है वो सिंगल स्टैंडर्ड लेवल पर होते हैं, जैसे थाइमिन डाइमर्स का बनना। मोहित तिवारी ये सिंगल स्ट्रैंड है। हंसू ठीक है, तिवारी जी ने भी बता दिया है, धन्यवाद तिवारी जी, आपने बता दिया। चलिए सभी लोगों को ध्यान देना है, मैंने इस वजह से पूछ लिया डीएनए डैमेज दो तरह का होगा। चलो यहां पर ध्यान दें सभी लोग, डबल स्टैंडर्ड डीएनए डैमेज जैसा आप सभी लोग जानते हैं होमोलॉगस रिकॉम्बिनेशन एरर फ्री के लिए है, और यदि हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन है, देखिए सभी लोग जितने भी स्टूडेंट्स यहां पर पढ़ रहे हैं वो ध्यान रखेंगे, डबल स्टैंडर्ड डीएनए डैमेजेस को रिपेयर करने के लिए दो ही तरीके हैं, या तो हम होमोलॉगस रिकॉम्बिनेशन परफॉर्म करें या फिर दूसरा हमारा है non homologous end joining NHEJ, ठीक है, नॉन होमोलॉगस एंड ज्वाइनिंग। दो ही तरीके हैं डबल स्टैंडर्ड डीएनए डैमेजेस को रिपेयर करने के लिए, one is homologous recombination and second is non homologous end joining. Homologous recombination is error free and non homologous end joining is error prone. यदि नॉन होमोलॉगस एंड ज्वाइनिंग होगा तो फिर रिपेयर एरर प्रोन होगा। मैं यहां पर थोड़ा दोनों में अंतर कर दूं। होमोलॉगस रिकॉम्बिनेशन एस फेज से लेकर के S2 G2, S से लेकर के G2 तक ही पॉसिबल है, आपको यह ध्यान रखना है, क्योंकि होमोलॉगस क्रोमोसोम्स के बीच में रिकॉम्बिनेशन होगा। और नॉन होमोलॉगस एंड ज्वाइनिंग हम लोग अपनी cell division के किसी भी फेज में परफॉर्म कर सकते हैं, आपको ये ध्यान रखना है। तो ये मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का पोर्शन है, हम लोग उस तरफ नहीं चल रहे।
चलिए सभी लोग यहां पर ध्यान दें, जब डबल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेजेस होता है तो क्या होगा? जैसे ही डबल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेज होगा, सबसे पहले आपको ध्यान रखना है प्रोटीन है जिसको हम लोग नाम देते हैं, प्रोटीन इन्वॉल्व होगी जिसे कहते हैं एटीएम, सेंसर प्रोटीन है ATM। In response of double stranded DNA damage ATM protein recruit होगा डैमेज्ड साइट पर। इसको अटैक्सिया टेलेंजिएक्टेसिया म्यूटेंट कहते हैं। इसको हम लोग अटैक्सिया टेलेंजेक्टेसिया म्यूटेंट कहते हैं। एटीएम वो नहीं है एटीएम कार्ड लेके जो आप घूमा करते हैं, अटैक्सिया टेलेंजेक्टेसिया म्यूटेंट इसे कहते हैं। इम्यूनोलॉजी में हम लोग ऑटो इम्यूनिटी में पढ़ते हैं इसको, और इम्यूनो डिफिशियंसी में भी पढ़ते हैं, तो आपको ध्यान रखना है इम्यूनो डिफिशियंसी में इसको हम लोग डिस्कस करते हैं एटी को, अटैक्सिया टेलेंजेक्टेसिया। कोई मुझे बताएगा कौन सी सेल्स डिफेक्टिव होती हैं? तिवारी जी आप मुझे बताएंगे कौन सी सेल्स डिफेक्टिव होती हैं? अटैक्सिया टेलेंजेक्टेसिया में कौन सी सेल्स डिफेक्टिव होती हैं? न्यूट्रोफिल्स, एस्नोफिल्स, एनके सेल्स या बेसोफिल्स या बी लिम्फोसाइट्स या टी लिम्फोसाइट्स? कोई स्टूडेंट बताएगा? प्रीति का आंसर है primarily T cells. Komal Singh both B and T cells. Tiwari ji ने लिखा I don't know. ठीक है, प्रीति का और कोमल का आंसर सही है, आंसर सही है। दोनों तरह की लिम्फोसाइट्स अफेक्टेड होती हैं, लेकिन आप सभी लोग जानते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सेल्स हमारे इम्यून सिस्टम के लिए टी लिम्फोसाइट्स हैं। हमारी टी लिम्फोसाइट्स हैं जिसके अराउंड हमारा पूरा इम्यून रिस्पॉन्स रहता है, या ये कहें कि हमारी टी सेल्स ही हमारे पूरे इम्यून रिस्पॉन्स को मॉनिटर करती हैं। ठीक है, तो टी सेल्स, सौम्या का भी आंसर सही है, B and T cells. Varsha Singh B and T cells. Ataxia, अटैक्सिया है, विस्कॉट एल्ड्रिच सिंड्रोम हम लोग कहते हैं, बेयर लिम्फोसाइट सिंड्रोम के नाम से भी हम लोग कई सारी डिजीजेस पढ़ते हैं, तो वो इम्यूनोलॉजी में समय आने पर हम लोग दोबारा पढ़ेंगे। तो चलिए सभी लोग ध्यान देंगे, double stranded DNA damage, double stranded DNA damage होगा तो डैमेज्ड साइट पर एटीएम प्रोटीन सबसे पहले आएगा with the help of mRN, with the help of mRN। और ये एटीएम क्या है? काइनेज है, आपको ध्यान रखना है, एटीएम काइनेज है। जैसे ही एटीएम डैमेज्ड साइट पर आएगा और डैमेज्ड डीएनए के साथ बाइंड होगा, ये एक्टिवेट होगा। आपको ये ध्यान रखना है, ये क्या होगा? एक्टिवेट होगा। और एक्टिवेट होने के बाद ये फॉस्फोराइलेट करता है, ये एक्टिवेट करता है CHK2, cell cycle check point kinase 2, इसको एक्टिवेट करेगा। और जो CHK2 है वो इनहिबिट करेगा CDC25 को, CDC25। देखिए यहां पर सभी लोग बहुत ही सिंपल सा पाथवे है, मैं पिछली स्लाइड में आपको बता चुका हूं। CDC25 को इनहिबिट करना है और जैसे इनहिबिट करेंगे तो हम CDK cyclins के एक्टिवेशन को रोक लेंगे। तो आपको यहां ध्यान देना है, double stranded DNA damage recognised by ATM with the help of mRN, ठीक है, ATM is a kinase और जैसे एक्टिवेट होगा phosphorylate cell cycle check point kinase 2 enzyme और CHK2 phosphorylate and inactivate CDC25 और cell cycle अरेस्ट हो जाएगा। ये cell division को अरेस्ट करेगा, cell cycle को अरेस्ट कर लिया, आपको ध्यान रखना है। यहां पर एक पॉइंट हम लोगों को और भी ध्यान रखना है, इसके और भी रिलेशन है जो अभी हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। चलिए दूसरी तरफ आते हैं, दूसरी तरफ क्या रिजल्ट होंगे आप उसको भी समझ लीजिए। जब हम लोग सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेज की बात करते हैं तो एक स्ट्रैंड नॉर्मल है, एक स्ट्रैंड डैमेज हुआ है। सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेज के रिस्पॉन्स में एक्टिवेट होता है सबसे पहले ATR। देखिए यहां पर ATM है और उस तरफ है ATR, दोनों में अंतर समझ लें। ये सेंसर प्रोटीन्स हैं जो डीएनए डैमेज को सेंस करती हैं।
ATR recognise single stranded DNA damage. आपको ध्यान रखना है, ATR और ATM के बीच में मैं डिफरेंस बता रहा हूं। ATR detect single stranded DNA damage while ATM exclusively detect double stranded DNA damage. लेकिन आपको एक पॉइंट और ध्यान रखना है, जैसे ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेज है और जब डबल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेज होते हैं दोनों स्ट्रैंड्स ब्रेक हो जाते हैं और कभी कभी ब्रेक होने में स्टैगर्ड कट भी हो सकते हैं, अर्थात एक स्ट्रैंड डीएनए का ओवरहैंग कर रहा हो दूसरे स्ट्रैंड पर, तो ये वाला पोर्शन क्या हो गया, इतना पोर्शन ये जो आगे है ये इतना पोर्शन सिंगल स्ट्रैंडेड है। तो ATR can also participate in double stranded DNA damage recognition. यदि कोई सिंगल स्ट्रैंडेड पोर्शन ओवरहैंग कर रहा है तो ATR involve हो जाता है। तो आपको ये ध्यान रखना है ATR और ATM के बीच में प्राइमरी डिफरेंस क्या है, तो ATR recognise single stranded DNA damage and ATM recognizes double stranded DNA damage. तो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए डैमेज को रिकॉग्नाइज किया ATR ने और बाइंड हुआ, एक्टिवेट हुआ। इसके एक्टिवेट होने के साथ ही इसने फास्फोराइलेट किया CHK1 को, cell cycle check point kinase 1 को, और इस काइनेज ने फास्फोराइलेट किया CDC25 को, और CDC25 को फास्फोराइलेट करने का मतलब है इसे इनएक्टिवेट किया और cell cycle को अरेस्ट किया, cell cycle अरेस्ट कर लिया। अब आप समझ सकते हैं कि डीएनए डैमेज में किस तरीके से सेंसर प्रोटीन इन्वॉल्व हो रही है और एक के बाद एक दूसरी प्रोटीन्स को एक्टिवेट करती हैं, और then इसके बाद आप समझ सकते हैं कि cell cycle को अरेस्ट करती हैं। ये आप सभी लोग समझ पा रहे होंगे, क्या यहां तक समझ पा रहे हैं सभी लोग? क्या यहां तक आप सभी लोग समझ पा रहे हैं?
चलिए ठीक है, अभी P53 पर भी आ रहे हैं, आप लोग इतना अधीर ना हो। P53 में नहीं बताया गया, P53 यदि सुनना हो तो मैं अभी बोल देता हूं, आप फ्री हो जाएंगे सुन के। उस पर भी आ रहे हैं। यहां तक समझ लिया नहीं समझ लिया है ये आप पहले मुझे बताएं। बाकी इस पॉइंट के लिए धन्यवाद कि आपने मुझे P53 याद दिला दिया, हो सकता है मैं याद ही ना रहता। यहां तक सभी लोग समझ पा रहे हैं? हाँ ठीक है, सभी लोग यस सर तो लिख रहे हैं। चलिए अब यहां पर दूसरे पॉइंट पर भी सभी लोगों को ध्यान देना है कि एडिशनल मैकेनिज्म भी है, जो CHK1 और CHK2 हैं, ये काइनेज हैं। ATM and ATR are also kinase, ये भी काइनेज हैं, ये काइनेज एंजाइम है। और ये CHK2 और CHK1 को फास्फोराइलेट करते हैं, ये भी काइनेज एंजाइम है। और ये अपनी टारगेट प्रोटीन्स को फास्फोराइलेट करते हैं। अब यहां पर सभी लोगों को ध्यान देना है, CHK2 और CHK1 का टारगेट CDC25 ही केवल नहीं है, बल्कि इनके टारगेट और भी हैं जिनको ये फास्फोराइलेट करते हैं। They act as kinase enzyme and phosphorylate multiple proteins present in cells. उनमें से मैंने आपको एक CDC25 phosphatase के बारे में बताया कि जैसे इसको फास्फोराइलेट करेंगे ये इनएक्टिव हो जाएगा, और इसके इनएक्टिव होते ही CDK cyclins पर इनहिबिटरी फॉस्फेट को निकाला नहीं जा सकेगा और CDK cyclin complex activate नहीं होगा। तो जब CDK cyclin complex activate नहीं होगा तो cell cycle प्रोग्रेशन रुक जाएगा, जिसको हम लोगों ने लिखा अरेस्ट cell cycle. अब यहां पर सभी लोगों को ध्यान देना है, CHK2 और CHK1 का टारगेट और भी एक प्रोटीन है, बड़ी इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, जिसको हम लोग P53 कहते हैं, उसको नाम देते हैं P53। उसको भी हम लोग पढ़ने चल रहे हैं और क्या रिलेशन है उसको भी आप सभी लोग समझें। यहां पर हम लोगों ने DNA damage, अब मैं थोड़ा सा इसको यहां पर DNA के रिलेशन में बना देता हूं, आप सभी लोग पीछे वाले ग्राफ से समझ जाएंगे। ये DNA damage है और DNA damage के रिस्पॉन्स में एक्टिवेशन हुआ है ATM और ATR का। मैं एक साथ लिख ले रहा हूं, ATM and ATR, और ATM और ATR activate करते हैं CHK1 and CHK2।
ये पॉइंट अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है और इन्होंने इन दोनों एंजाइम्स ने Cell Cycle को अरेस्ट किया, Cell cycle progression. अब यहीं पर आपको ध्यान देना है, जो CHK1 और CHK2 हैं, इनका एक टारगेट और भी है, इनका एक टारगेट और भी प्रोटीन है, उसको आपको ध्यान रखना है। और उस प्रोटीन का नाम है P53। CHK1 और CHK2 phosphorylate करते हैं P53 को, जरा ध्यान देना है। नॉर्मल कंडीशन में P53 के साथ, या ये कहें P53 को एक यूबिक्यूटिन लाइगेज, जिसे हम लोग नाम देते हैं MDM2, ये एक E3 ubiquitin ligase है, ये एक E3 ubiquitin ligase है जो P53 का यूबिक्यूटिनेशन कर देता है। और जब इसका यूबिक्यूटिनेशन हो जाता है तो इसका डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। अब आपको ध्यान देना है, ये मैंने जो रिलेशन बताया है वो नॉर्मल कंडीशंस का है। थोड़ा सा इसको सभी लोगों को इस पॉइंट पर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। जो मैं यहां पर लिख रहा हूं उसको, उस रिलेशन को आप कैसे समझ पा रहे हैं। जब हमारी कंडीशंस नॉर्मल है, कोई भी डीएनए डैमेज नहीं है, ऐसी सिचुएशन में P53 का यूबिक्यूटिनेशन एक E3 ubiquitin ligase, जिसे हम लोग MDM2 के नाम से जानते हैं, वो कर देता है। और जैसे इस पर यूबिक्यूटिन ऐड होता है, इसका डिस्ट्रक्शन हो जाता है प्रोटियोसोम के द्वारा। प्रोटियोसोम इसे डिस्ट्रॉय कर देगा, प्रोटियोसोम एंजाइम डिस्ट्रक्शन मीडिएट करता है। अब आप समझ सकते हैं।
तिवारी जी नहीं है। अब सभी लोगों को यहां पर ध्यान देना है, मैं अभी आपको क्या समझाने जा रहा हूं, आप उस रिलेशन को समझे, P53 के रिलेशन को भी आप समझ जाएंगे। प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा का क्या रोल था आपने उसको समझ लिया है। उसी तरह से P53 का भी एक इंपॉर्टेंट रोल हमारे cell cycle रेगुलेशन में है। जब हमारे डीएनए में किसी तरह की एबनॉर्मेलिटी नहीं है, डिवीजन के समय कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ऐसी सिचुएशन में P53 MDM2 ubiquitin ligase के द्वारा यूबिक्यूटिनेट कर दिया जाता है और इसका डिस्ट्रक्शन हो जाता है प्रोटियोसोम के द्वारा। और अब इस रिलेशन को आप ऐसे भी समझ सकते हैं, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हमारी सेल में P53 की सिंथेसिस लगातार चलती रहती है, अर्थात P53 एक तरह का हाउसकीपिंग जीन है जो लगातार एक्सप्रेस होता रहता है और बनने वाले P53 का एक कांस्टेंट रेट में डिस्ट्रक्शन होता रहता है जो मीडिएट करता है MDM2। अब सभी लोगों को ध्यान रखना है रिजल्ट क्या होंगे। जैसे ही डीएनए डैमेज होगा, ATM ATR activate होंगे, CHK1 और CHK2 activate होंगे और ये एक्टिवेट होंगे, cell cycle को अरेस्ट करेंगे। इसी के साथ में CHK1 and CHK2 दोनों P53 का फास्फोराइलेशन कर देंगे। आप इसको समझना है, सभी लोगों को ध्यान देना है। हम लोग P53 का रिलेशन पढ़ रहे हैं, P53 का फास्फोराइलेशन कर देंगे और P53 के फास्फोराइलेशन का मतलब हुआ कि इसका डिस्ट्रक्शन रुक जाएगा, क्योंकि फास्फोराइलेटेड स्टेट में MDM2 इसका यूबिक्यूटिनेशन मीडिएट नहीं कर पाता है। तो आप सभी लोगों को थोड़ा ध्यान देना, in response of DNA damage CHK1 and CHK2 phosphorylate P53 and prevent their destruction, और इसके डिस्ट्रक्शन को क्या करते हैं, रोक देते हैं। अर्थात जैसे ही फॉस्फेट ग्रुप ऐड होते हैं तो फॉस्फेट ग्रुप के ऐड होने से MDM2 ubiquitin ligase P53 का यूबिक्यूटिनेशन नहीं कर पाएगा और P53 phosphorylated form में अवेलेबल होगा। और phosphorylated P53 act as a transcriptional factor, ये फंक्शन करता है ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर की तरह।
Transcriptional factor. Phosphorylated P53 act as a transcriptional factor. और ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर के बारे में आप लोग जानते होंगे ये क्या करेंगे, ये ट्रिगर करता है expression of P21, expression of P21, P21 के एक्सप्रेशन को ट्रिगर करता है, आपको ध्यान रखना है। और P21 किसके साथ बाइंड करता है, कल मैंने आपको इसके बारे में बताया कि P21 सीधे CDK और साइक्लिन के साथ बाइंड करता है। P21 is a CDK inhibitor. कल हम लोगों ने CDK cyclin regulation को हम लोगों ने पढ़ा था कि कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन्स होती हैं जो डायरेक्ट CDK के साथ बाइंड करती हैं और उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर लेती हैं। तो in response of P53, P21 synthesize and bind to CDK cyclin complex and inhibit their activity. और जैसे ही इनहिबिट करेगा एक्टिविटी को, तो जो ये cell cycle अरेस्ट हम लोगों ने पढ़ा है वो cell cycle अरेस्ट P21 के द्वारा भी हो जाएगा। पहली चीज आपको ध्यान रखना है। दूसरी तरफ यही सिस्टम जो P53 की हम लोग बात कर रहे हैं, ये DNA repair enzymes के एक्सप्रेशन को ट्रिगर करता है, अर्थात ये DNA repair system को रिक्रूट करता है। डीएनए रिपेयर एंजाइम्स के एक्सप्रेशन को ट्रिगर करेगा जिससे डीएनए का रिपेयर हो सके। देखिए P53 के रोल हम लोग पढ़ रहे हैं, तो जैसे ही P53 DNA damage के रिस्पॉन्स में इसका डिस्ट्रक्शन बंद हुआ, फास्फोराइलेट हुआ, तो एक तरफ इसने P21 के एक्सप्रेशन को ट्रिगर कर दिया और P21 CDK cyclins के साथ बाइंड करेगा और cell cycle प्रोग्रेशन को रोक लेगा, cell cycle को अरेस्ट कर लिया, फर्दर अरेस्ट हो गया। दूसरी तरफ ये डीएनए रिपेयर एंजाइम के एक्सप्रेशन को ट्रिगर करता है जिससे डीएनए रिपेयर हो सके, आपको ध्यान रखना है। और यदि डैमेज रिपेयर के बाहर है, अब आपको सभी लोगों को यहां पर ध्यान देना है, तीसरा जो पॉइंट है वो है एपोप्टोसिस।
एपोप्टोसिस यहां पर हम लोग लिख रहे हैं, यदि डैमेजेस बियॉन्ड the repair हैं, रिपेयर सिस्टम के बस के बाहर हैं, आपके ध्यान रखना है, यदि repair system, DNA repair system DNA damage को रिपेयर नहीं कर पा रहे हैं, ऐसी कंडीशन में P53 recruit कर लेगा एपोप्टोटिक पाथवे को और इस तरह से सेल की डेथ हो जाएगी। क्या आप सभी लोग यहां तक समझ पा रहे हैं डीएनए डैमेज चेक पॉइंट को? P53 के रोल को लेकर के अभी क्वेश्चन उठ रहे थे, मुझे लग रहा है कि P53 वाला भी कॉन्सेप्ट आ चुका है, सभी लोग यहां तक समझ गए होंगे। क्या आप सभी लोग यहां तक समझ रहे हैं? सौम्या, प्रीति, वर्षा, कोमल, सुहास, ठीक है, आप सभी लोग यहां तक समझ रहे हैं। विवेक चतुर्वेदी ने भी यस लिखा हुआ है, मोहित तिवारी जी, रंजना, चलिए आप सभी लोग यहां तक समझ पा रहे हैं। अब मैं आपको कुछ फैक्ट यहां बता देता हूं, आप लोग उस पर ध्यान दें। P53 जब एक्टिवेट हुआ तो इसने cell cycle प्रोग्रेशन को रोक लिया, हमारे डीएनए रिपेयर सिस्टम को रिक्रूट कराया, और यदि डीएनए रिपेयर नहीं हो पाया तो फिर एपोप्टोसिस पाथवे को रिक्रूट किया। ठीक है, राजकांत, मयंक मिश्रा, सभी लोगों ने यस बोला है। अब सभी लोग मुझे ध्यान से सुनो, यदि P53 हमारी सेल्स में नॉर्मली है और in response of DNA damage ये एक्टिवेट होता है तो ये हमारे cell division को एबनॉर्मली आगे नहीं बढ़ने देगा, और वो एबनॉर्मेलिटी समय के साथ रिपेयर नहीं हो पाती है तो ये सेल को एपोप्टोसिस की तरफ ले जाएगा, अर्थात सेल की डेथ हो जाएगी। तो नॉर्मल P53 के रिस्पॉन्स में हमारी सेल्स एबनॉर्मल होकर के अपने डिवीजन को कंप्लीट नहीं कर पाएंगी और इस तरह से हमारी सेल्स में, हमारी बॉडी में एबनॉर्मल डिवीजन नहीं होगा। तो P53 जब एबनॉर्मल डिवीजन को परमिट नहीं करेगा, एबनॉर्मेलिटी आने नहीं देगा, तो ये हमारी बॉडी में ट्यूमर या कैंसर डेवलपमेंट की चांस को कम करेगा, अर्थात ट्यूमर डेवलपमेंट को सप्रेस कर रहा है। तो P53 भी एक ट्यूमर सप्रेसर प्रोटीन हुआ, लाइक रेटिनोब्लास्टोमा प्रोटीन।
आप सभी लोग इस पॉइंट को समझ पा रहे होंगे। तो P53 भी एक ट्यूमर सप्रेसर प्रोटीन है और इसका जीन जो इसे कोड करता है वो ट्यूमर सप्रेसर जीन है, क्योंकि नॉर्मल P53 हमारी सेल्स को एबनॉर्मली डिवाइड नहीं होने देगा। अब आपको यहां ध्यान देना है, MDM2 P53 का यूबिक्यूटिनेशन कराता है। यदि MDM2 का एक्सप्रेशन हमारी सेल्स में बढ़ जाए, यदि MDM2 का एक्सप्रेशन हमारी सेल्स में बढ़ जाए तो क्या होगा? ये नॉर्मल से ज्यादा हमारे P53 का डिस्ट्रक्शन करा देगा। यदि डीएनए डैमेज होता भी है तो MDM2 की एक्टिविटी बढ़ी हुई है और ये हमारे मोस्ट ऑफ, आप समझ सकते हैं, वर्चुअली जितने भी हमारे P53 हैं सबका डिस्ट्रक्शन करा देगा और ऐसी कंडीशन में P53 available नहीं होगा। डीएनए डैमेज होने के बावजूद भी हम सेल्स को एपोप्टोसिस की तरफ नहीं ले जा पाएंगे और ट्यूमर डेवलप होने के चांस ज्यादा होंगे। अर्थात MDM2 का hyper expression pre cancerous condition या ट्यूमर फॉर्मेशन को सपोर्ट करेगा। दूसरी तरफ यदि MDM2 का एक्सप्रेशन नॉर्मल से कम हो जाए तो P53 का लेवल हमारी सेल में नॉर्मल से क्या होगा, ज्यादा हो जाएगा। ऐसी सिचुएशन में cell cycle प्रोग्रेशन स्लो पड़ जाएगा, इजीली cell cycle प्रोग्रेस नहीं होगी, कैंसर डेवलपमेंट के चांस तो बहुत कम होंगे, लेकिन जो हमारा सेल साइकिल का प्रोसेस है वो भी स्लो पड़ जाएगा। आप सभी लोग इस पॉइंट को समझ पा रहे होंगे और ये डीएनए डैमेज चेक पॉइंट आप समझ पा रहे होंगे सभी लोग, ऐसा मैं मान रहा हूं। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट के लिए? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट के लिए? ठीक है, हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और अब स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट को हम लोग डिस्कस करेंगे। स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट क्या है, उनसे क्या रिलेशन है, आप सभी लोग इस पॉइंट को समझें। स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट क्या है। जब हम लोग मेटाफेज में आते हैं तो मेटाफेज में हमारे क्रोमोसोम्स मिड पॉइंट पर अरेंज होते हैं। हमारे क्रोमोसोम्स मिड पॉइंट पर अरेंज हैं मेटाफेज में, और यहां से आप समझ सकते हैं ये मेटाफेज है, सारे क्रोमोसोम्स मिड पॉइंट पर अरेंज हैं। जब एनाफेज स्टार्ट होगी तो ये एक दूसरे से अलग होकर के अपने पोल्स की तरफ मूव करना शुरू करेंगे। अब आप सपोज करो यहां पर एक सिचुएशन में रख रहा हूं कि एक क्रोमोसोम है जो मेटाफेज प्लेट तक पहुंचा ही नहीं है, वो यहां पर है, कुछ इस तरीके से है, जबकि उसे पहुंचना कहां है, मेटाफेज प्लेट पर पहुंचना है, लेकिन वो पहुंच नहीं, बाकी सारे क्रोमोसोम्स पहुंच चुके हैं, एक क्रोमोसोम मेटाफेज प्लेट पर नहीं पहुंचा है। ऐसी सिचुएशन में क्या एनाफेज स्टार्ट कर दिया जाए? अब आप जरा इस पॉइंट पर ध्यान देना, यदि एनाफेज यहां पर स्टार्ट कर दिया तो सिस्टर क्रोमेटिड्स यहां से अलग होकर के अपने पोल्स की तरफ जाएंगे, जबकि ये पूरा का पूरा क्रोमोसोम भी एक ही तरफ है। माना कि वो इसी तरफ आ गया, ये भी माइक्रोट्यूब्यूल डीपॉलीमराइज कर गई, तो यहां पर तो सिस्टर क्रोमेटिड्स आ जाएंगे। यहां पर तीन, देखिए यहां पर टोटल चार क्रोमोसोम है, चार क्रोमोसोम में तीन में इनके सिस्टर क्रोमेटिड्स अलग होंगे, तो तीन तीन क्रोमोसोम आप समझ सकते हैं मूव करेंगे, तीन इधर जाएंगे, तीन इधर आएंगे। लेकिन जब हम उस तरफ जाएंगे तो यहां पर एक ये क्रोमोसोम है जिसमें सिस्टर क्रोमेटिड जुड़े हैं, दो डीएनए मॉलिक्यूल हैं, और जब ये अलग होंगे तो टोटल 5 क्रोमोसोम्स हो जाएंगे। यहां एक कम हो जाएगा और यहां एक ज्यादा हो जाएगा, जिसे एन्यूप्लॉइडी हम लोग कह रहे थे। आप उस सिचुएशन को समझ सकते हैं। तो यदि मेटाफेज प्लेट पर आए बिना एनाफेज कोई भी क्रोमोसोम, यदि हम एनिमल्स में अलग अलग एनिमल्स की बात करें, ह्यूमन की बात करें तो 23 पेयर्स हैं क्रोमोसोम के, मान लेते हैं 22 पेयर्स तो आ चुके हैं, एक पेयर अभी नहीं आया है, और ऐसी फेज में यदि एनाफेज शुरू कर दिया तो एन्यूप्लॉइड हो जाएगी। तो स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट ये इंश्योर करता है कि एनाफेज तब तक स्टार्ट ना हो जब तक सारे क्रोमोसोम मिड पॉइंट पर आकर के प्रॉपरली अरेंज ना हो जाए। तो स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट का फंक्शन है proper segregation of chromosomes. DNA damage check point का रोल था कि डीएनए का फेथफुल रेप्लिकेशन हो, कोई डैमेज ना हो, जब पूरी CELL CYCLE की प्रोसेस चल रही हो, कंप्लीट हो, तो इस तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए। स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट का फंक्शन है कि प्रॉपरली सभी क्रोमोसोम्स का सेग्रीगेशन हो जब एनाफेज शुरू हो, कोई भी क्रोमोसोम इधर उधर ना छूट जाए, सबसे पहले उनको ला करके मिड पॉइंट पर अरेंज करना है, then anaphase शुरू करना है। ये इसका एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, आप सभी लोग समझ रहे होंगे। जरा देखिए, the spindle assembly check point mechanism ensure, spindle assembly check point mechanism ensure that cell do not enter anaphase until All chromosomes are correctly bi-oriented. Bi-oriented ये mono oriented है। On the mitotic spindle, this checkpoint mechanism become active and delay onset of anaphase is if any kinetochore is not properly attached to spindle or not under tension and fail to become aligned properly at the metaphase plate. ये चेक पॉइंट सिस्टम ये इंश्योर करता है कि सभी क्रोमोसोम्स का प्रॉपर अलाइनमेंट मिड पॉइंट पर हो, और यदि किसी भी क्रोमोसोम का प्रॉपर अलाइनमेंट नहीं हुआ है तो ये एनाफेज की प्रोसेस को शुरू नहीं होने देगा, उसको डिले कराएगा जब तक कि सारे क्रोमोसोम्स मिड पॉइंट पर अरेंज ना हो जाएं। अब यहां पर एक समझना है पॉइंट को कि मेटाफेज प्लेट पर अरेंजमेंट एबनॉर्मेलिटी कब हो सकती है, कब ऐसी सिचुएशन होगी कि क्रोमोसोम्स अरेंज नहीं हो पाएंगे। तो आपको ध्यान देना है, ये हमारा रेप्लिकेटेड क्रोमोसोम है और इसी क्रोमोसोम के साथ यहां पर kinetochore जुड़ा हुआ है, kinetochore है। यदि एक तरफ से ही माइक्रोट्यूब्यूल्स kinetochore के साथ लिंक हो, एक ही तरफ से केवल माइक्रोट्यूब्यूल्स kinetochore के साथ लिंक हैं और दूसरी तरफ से kinetochore जो दूसरे स्पिंडल से आ रही है, पोल से आ रही है, वो इसके साथ लिंक ना हो, जैसा मैंने ये सिचुएशन रखी है, ऐसी सिचुएशन में ये प्रॉपरली अरेंज नहीं हो पाएगा मिड पॉइंट पर। आप समझ सकते हैं कि ये एक तरफ से ही केवल स्पिंडल से जुड़ा हुआ है, और प्रॉपर अलाइनमेंट का मतलब है बाई ओरिएंटेशन, दोनों तरफ से ओरिएंटेड हो, दोनों तरफ से आने वाली माइक्रोट्यूब्यूल्स kinetochore के साथ लिंक हो। अब इस क्रोमोसोम को यदि देखें तो ये एक तरफ का kinetochore अनअटैच्ड है, ये अनअटैच्ड kinetochore है। स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट यही चेक करता है कि कोई भी ऐसा क्रोमोसोम तो नहीं है जिसका kinetochore अभी अनअटैच्ड हो, किसी से अटैच ना हो। Spindle assembly check point ensure करता है कि क्या सभी काइनेटोकोर्स अटैच हैं, अर्थात एक क्रोमोसोम में दो kinetochore होंगे और उसमें से एक kinetochore एक तरफ की स्पिंडल, ठीक है, माइक्रोट्यूब्यूल से जुड़ा होगा और दूसरी तरफ का दूसरी तरफ के पोल से आने वाली माइक्रोट्यूब्यूल से जुड़ा होगा। इसे हम बाई ओरिएंटेड क्रोमोसोम कहते हैं, अरेंजमेंट कहते हैं। तो यदि कोई भी अनअटैच्ड क्रोमोसोम है, kinetochore है, तो फिर ये सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा, क्योंकि ये सेंस कर लेगा कि यदि अनअटैच्ड kinetochore है तो उस क्रोमोसोम का प्रॉपर अलाइनमेंट नहीं हो पाएगा।
ऐसी सिचुएशन में एक्टिवेशन होगा स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट का। आप लोगों को यह ध्यान रखना है, स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट का एक्टिवेशन कैसे होगा। तो मैं यहां पर थोड़ा क्रोमोसोम से रिलेटेड कॉन्सेप्ट बना देता हूं और आप लोग उसको बेसिकली समझ जाएंगे। ये क्रोमोसोम है और क्रोमोसोम पर ये सेंट्रोमियर रीजन है, सेंट्रोमियर के साथ ये kinetochore जुड़ा हुआ है, प्रोटीनीशियस स्ट्रक्चर है। एक तरफ से माइक्रोट्यूब्यूल्स जुड़ी हुई हैं, दूसरी तरफ से माइक्रोट्यूब्यूल का कोई कांटेक्ट नहीं है, ये अनअटैच्ड kinetochore है, आपको ध्यान रखना है। जो अनअटैच्ड kinetochore हैं इनके साथ प्रोटीन्स जुड़ी रहती हैं जिनको हम लोग नाम देते हैं। आप सभी लोगों को ध्यान रखना है, अनअटैच्ड kinetochore है, उस अनअटैच्ड kinetochore के साथ प्रोटीन जुड़ी है KLN1। जब कोई kinetochore अनअटैच्ड होता है ऐसी सिचुएशन में एक प्रोटीन MPS1, आपको ध्यान रखना है, ये एक काइनेज है, चेक पॉइंट काइनेज, और ये KLN1 का फास्फोराइलेशन कर देता है। अब सभी लोगों को यहां पर थोड़ा ध्यान देना है क्या बेसिक कॉन्सेप्ट है। जब kinetochore अनअटैच्ड है, स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट में ये चेक पॉइंट पाथवे ये सेंस करता है कि क्या कोई क्रोमोसोम अनअटैच्ड है, kinetochore के साथ माइक्रोट्यूब्यूल लिंक है या नहीं है। और अगला केस में सिंटेलिक पाथवे बता दूंगा किस तरीके से उसमें एक ही तरफ से माइक्रोट्यूब्यूल्स दोनों kinetochore के साथ जुड़ जाते हैं, उसे सिंटेलिक अरेंजमेंट कहते हैं, उसको बाद में डिस्कस करेंगे। तो जब कोई kinetochore अनअटैच्ड है ऐसी सिचुएशन में काइनेज MPS1 क्या करेगा, KLN1 को फास्फोराइलेट कर देगा। जैसे ही KLN1 का फास्फोराइलेशन होगा, इस फास्फोराइलेटेड KLN1 के साथ एक ट्राइमेरिक प्रोटीन कॉम्प्लेक्स आकर के बाइंड होगा। BUB1 and BUB3। और इसी के साथ एक प्रोटीन और जुड़ी रहती है जिसे हम लोग नाम देते हैं MAD3। अब आपको ध्यान रखना है, जैसे ही KLN1 का फास्फोराइलेशन हुआ, एक trimeric protein complex BUB1 BUB3 MAD3 complex आकर के KLN1 के साथ बाइंड होता है। और जैसे ही ये trimeric tri protein complex bind होता है, ये रिक्रूट करता है एक और कॉम्प्लेक्स को, प्रोटीनीसियस कॉम्प्लेक्स को, जिसको हम लोग MAD1 MAD2 complex के नाम से जानते हैं। तो जैसे ही BUB1 BUB3 MAD3 complex assemble हुआ, उसी के साथ असेंबल होता है MAD1 MAD2 complex, और ये कॉम्प्लेक्स साइटोसॉल में प्रेजेंट MAD2I, MAD2I का मतलब है इनएक्टिव फॉर्म को कन्वर्ट कर देता है MAD2A में, अर्थात एक्टिव फॉर्म में, और ये एक्टिव फॉर्म जाकर के बाइंड हो जाती है APC CDC20, इसका एडॉप्टर प्रोटीन है, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, और उसका एडॉप्टर प्रोटीन CDC20 के साथ ये बाइंड कर जाता है। तो ये MAD2 activated form में बाइंड कर जाएगा APC के साथ और इसको इनहिबिट कर देगा। अब आप समझ सकते हैं कि क्या रोल होगा इसका।
अब सभी लोगों को यहां पर ध्यान देना है कि जैसे ही इनएक्टिव MAD2 active MAD2 में कन्वर्ट हुआ और ये active MAD2 binds to anaphase promoting complex. CDC20 इसका एडॉप्टर प्रोटीन है जो इनिशियल या ये कहें लेट मेटाफेज पर आकर के APC के साथ बाइंड करता है, उसे एक्टिवेट करता है। तो जैसे ही MAD2 active हुआ ये जाकर के बाइंड हो गया एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स। अब आप पढ़ चुके हैं एनाफेज की शुरुआत कैसे होती है। यही कॉम्प्लेक्स था APC CDC20 complex जिसने कोहेसिन प्रोटीन के डिस्ट्रक्शन को मीडिएट किया था, सिक्यूरिन प्रोटीन का डिस्ट्रक्शन किया जिससे सेपरेज एंजाइम एक्टिवेट हुआ और सेपरेज ने कोहेसिन का डिस्ट्रक्शन किया और सिस्टर क्रोमेटिड्स अलग हुए, क्रोमोसोम्स का मूवमेंट शुरू हो गया। अर्थात एनाफेज को शुरू करने के लिए APC के फंक्शन की जरूरत है, लेकिन क्रोमोसोम्स का प्रॉपर अलाइनमेंट हुआ नहीं है। ऐसी सिचुएशन में MAD2 protein activate हुआ और APC CDC20 complex के साथ बाइंड कर गया, उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर दिया और उसके इनहिबिशन के साथ इसने एनाफेज की इनिशिएशन को रोक लिया। तो अब आप समझ सकते हैं, यहां पर ध्यान देंगे कि जब कोई kinetochore, किसी क्रोमोसोम का kinetochore अनअटैच्ड है, अर्थात उसके साथ माइक्रोट्यूब्यूल जुड़ी हुई नहीं है, तो एक पूरा जो प्रोटीन कैस्केड रिएक्शन है वो स्टार्ट होता है। इन्हीं kinetochore के साथ KLN1 protein जुड़ी होती है और उस प्रोटीन का फास्फोराइलेशन MPS1 कर देता है, आपको ये ध्यान रखना है। और जैसे ही फास्फोराइलेशन होगा तो BUB1 BUB3 complex along with MAD3, ये तीन प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स आकर के बाइंड होगा और ये कॉम्प्लेक्स रिक्रूट करेंगे और एक्टिवेट करेंगे MAD1 MAD2 complex को। MAD1 and MAD2 convert inactive MAD2I to MAD2 active, ठीक है, एक्टिव MAD2 में कन्वर्ट कर देंगे। Active MAD2 binds to APC CDC20 complex and inactivate them. और जैसे इनएक्टिवेट होगा एनाफेज की प्रोग्रेशन रुक जाएगी। आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है, आपको इस पॉइंट को ध्यान रखना है। When a kinetochore is unattached, checkpoint kinase MPS1 phosphorylate the outer kinetochore protein called KLN1. Phosphorylated KLN1 then binds to BUB1, BUB3 complex and the checkpoint kinase MAD3.
The BUB1, BUB2 and MAD3, यहां पर ये MAD3 है, MAD3 triprotein complex then recruit MAD1, MAD2 complex to kinetochore. Kinetochore bound MAD1, MAD2 complex become active and convert inactive MAD2 to active MAD-A in cytoplasm. Active MAD2 binds and inhibit APC CDC20. आप समझ सकते हैं। Thus active MAD2 delay onset of anaphase until the unattached chromosomes has assumed its proper alignment along the metaphase plate. ये तब तक इनहिबिट किए रहेगा एनाफेज को जब तक कि इसका kinetochore माइक्रोट्यूब्यूल्स के साथ अटैच ना हो जाए और उसका भी प्रॉपर अरेंजमेंट मेटाफेज प्लेट पर ना हो जाए। यहां पर एक पॉइंट आप लोग और समझ लें, एक पॉइंट आता है सिंटेलिक अटैचमेंट। सिंटेलिक अटैचमेंट, इसको भी आप लोग थोड़ा समझ लें। सिंटेलिक अटैचमेंट क्या होता है। मैं बहुत बड़ा नहीं बना रहा हूं क्रोमोसोम। ये kinetochore है। एक ही तरफ से जब हम लोग आते हैं तो यहां पर एक पोल है, वहां से माइक्रोट्यूब्यूल इसके साथ जुड़ी हुई है। अब आप समझ सकते हैं इसी तरफ से यहां पर भी माइक्रोट्यूब्यूल्स जुड़ी हुई है, अर्थात इस क्रोमोसोम का जो दोनों kinetochore हैं वो एक ही तरफ के सेंट्रोसोम के साथ जुड़े हुए हैं, जिसे हम सिंटेलिक अटैचमेंट कहते हैं। जबकि हम जब क्रोमोसोम में पढ़ते हैं तो क्रोमोसोम का अरेंजमेंट दोनों तरफ से होता है, दोनों स्पिंडल पोल से होता है। यहां पर अटैचमेंट एक तरफ से ही, एक स्पिंडल पोल से आने वाली माइक्रोट्यूब्यूल्स के साथ अटैचमेंट हुआ है kinetochore का, इसे हम लोग सिंटेलिक अटैचमेंट कहते हैं। सिंटेलिक अटैचमेंट जब भी होता है तो टेंशन जो दोनों तरफ से जब ये अटैच होता है तो क्रोमोसोम में क्या होता है, एक टेंशन पाया जाता है, माइक्रोट्यूब्यूल जुड़ा तो उसे हम लोग क्रोमोसोमल टेंशन कहते हैं। ये भी इंडिकेटर है कि बाई ओरिएंटेड है और ये प्रॉपरली अलाइनमेंट हो जाएगा। जब सिंटेलिक अटैचमेंट होता है तो इनसफिशिएंट टेंशन होगा, टेंशन इनसफिशिएंट है, जब दोनों तरफ से जुड़ा होगा तो क्रोमोसोम पर एक लिमिट में एक क्रिटिकल लेवल का टेंशन अप्लाई होता है, वो टेंशन नहीं होता है जब ये सिंटेलिक अटैचमेंट होता है। जब इनसफिशिएंट टेंशन होता है तो ऐसी सिचुएशन में एक्टिवेशन होगा अरोरा बी काइनेज का, अरोरा बी काइनेज, और अरोरा बी काइनेज फास्फोराइलेट कर देगा NDC80 complex को। मैं इस कॉम्प्लेक्स के बारे में आपको पढ़ा चुका हूं जो माइक्रोट्यूब्यूल्स को kinetochore के साथ लिंक करता है, और जैसे इस कॉम्प्लेक्स को फास्फोराइलेट करेगा डीपॉलीमराइजेशन ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स, माइक्रोट्यूब्यूल्स का डीपॉलीमराइजेशन हो जाएगा, अर्थात जो ये माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं वो डीपॉलीमराइज कर जाएंगी, इनका अटैचमेंट खत्म हो जाएगा। और जब ये क्रोमोसोम से अटैचमेंट खत्म हो जाएगा तो ये इक्वली अवेलेबल होगा कि अब दोनों तरफ से फिर माइक्रोट्यूब्यूल्स इसके साथ अटैच हों, अर्थात सिंटेलिक अटैचमेंट को खत्म करने के लिए, ठीक है, यहां पर अरोरा बी काइनेज का एक इंपॉर्टेंट रोल है। तिवारी जी तुम क्या कह रहे हो, सिंटेलिक अटैचमेंट है, ये म्यूटेशन थोड़ी है। म्यूटेशन का मतलब क्या होता है? एक म्यूटेशन शब्द आ गया है, म्यूटेशन का पीछा बायोलॉजिकल साइंस का स्टूडेंट नहीं छोड़ता है। म्यूटेशन हम लोग कहते हैं any change in nucleotide sequence, any change in nucleotide sequence of DNA that is inheritable, जो इनहेरिटेबल हो उसे हम म्यूटेशन कहते हैं। तो आप लोग समझ सकते हैं सिंटेलिक अटैचमेंट है, तो मैंने आपको चेक पॉइंट्स पढ़ा दिए हैं और उसमें G1 check point, G1 S check point कह सकते हो, then DNA damage check point और स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट्स के बारे में मैंने आपको पढ़ाया। ये चेक पॉइंट्स कैसे हमारे cell division की प्रोसेसेस को मॉनिटर करते हैं और ये क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम की तरह फंक्शन करते हैं। यदि कोई भी एबनॉर्मेलिटी आती है तो हमारे cell division की प्रोसेस को ये रोक लेंगे और उसे then correct कराने की कोशिश करेंगे। यदि ऐसा नहीं करा पाते हैं तो फिर वो डायरेक्ट करते हैं सेल को एपोप्टोसिस की तरफ। मैंने आपसे बेसिकली पूछा है, बेसिकली पूछा क्या है अभी तो बताइए आप। ये कोमल सब तिवारी जी की वजह से हो रहा है कि मैं इजीली डिस्कस कर दे रहा हूं।
तो चलिए, मैंने आपको cell division पढ़ा दिया है और cell division में क्या फेजेस होते हैं, कितने फेजेस थे, उनको कैसे डिवाइड किया, कौन सी फेज के मेजर इवेंट्स क्या थे, उन सारे पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया। Cell cycle रेगुलेशन में CDK cyclins को डिस्कस किया, CDK cyclins की एक्टिविटी को कैसे कंट्रोल करते हैं, उसमें चार mechanism, periodic synthesis, phosphorylation and dephosphorylation of CDKs। Then इसके बाद हम लोगों ने sequential destruction of cyclins and inhibition of CDKs by specific inhibitor proteins, ये सारे पॉइंट्स हम लोगों ने डिस्कस किए। चेक पॉइंट्स को डिस्कस किया कि G1 check point, G1S check point क्या है, वो किस तरह से फंक्शन करता है, उसकी इंपॉर्टेंट प्रोटीन रेटिनोब्लास्टोमा है। Then इसके बाद डीएनए डैमेज चेक पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस किया, उसमें इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स आती ATM और ATR हैं, CHK1 CHK2 हैं, P53 का इंपॉर्टेंट रोल है, आपको ध्यान रखना है। Then इसके बाद जब हम लोग स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट में आते हैं तो मैड प्रोटीन्स का इंपॉर्टेंट रोल है, स्पेशली MAD2 protein, ये इफेक्टर प्रोटीन है क्योंकि इसी ने APC के फंक्शन को ब्लॉक किया हुआ है, ठीक है। तो जब भी डीएनए डैमेज या स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट की बात होगी तो आपको ध्यान रखना है। और सिंटेलिक अटैचमेंट का मतलब है क्रोमोसोम पर प्रेजेंट दोनों kinetochore एक पोल से आने वाली माइक्रोट्यूब्यूल्स के साथ लिंक है। ऐसी सिचुएशन में क्रोमोसोम पर सफिशिएंट टेंशन अप्लाई नहीं हो रहा है, और जब सफिशिएंट टेंशन नहीं होता ऐसी कंडीशन में अरोरा भी काइनेज फास्फोराइलेट कर देता है NDC 80 complex को, और इस कॉम्प्लेक्स के साथ ही फास्फोराइलेशन के साथ ही माइक्रोट्यूब्यूल्स का डीपॉलीमराइजेशन हो जाएगा। और जब ये माइक्रोट्यूब्यूल्स डीपॉलीमराइज कर जाएंगे तो kinetochore फिर ओपन हो जाएगा, फिर इक्वली अवेलेबल होगा दोनों तरफ की माइक्रोट्यूब्यूल से लिंक होने के लिए, जैसा मैंने आपको प्रोमेटाफेज में बताया हुआ था। सुहास का कहना है सर कैंसर भी पढ़ाइए। वैसे मैं आने वाले समय में 2-4 दिनों में मैं इम्यूनोलॉजी शुरू करने वाला हूं और जो भी उसके बारे में है मैं आप सभी लोगों को जानकारी दे दूंगा। मैं इम्यूनोलॉजी में शुरुआत करने वाला हूं। एक्चुअल में बात यह है कि मैंने बहुत सारा cell biology में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पेड पैसा दे करके ये कोर्स पढ़ रहे हैं। यदि मैं सब कुछ फ्री पढ़ाऊंगा तो मैं उनको क्या जवाब दूंगा, वो मुझसे कहेंगे जब फ्री पढ़ाना था तो हमसे पैसे क्यों लिए। कई लोगों ने कहा था कि सर वो एक्चुअल में cell division आप पढ़ा दीजिए, तो इस वजह से पढ़ा दिया। तो मेरे सामने भी एक प्रॉब्लम रहती है, आपके सब साथी हैं वो कहेंगे हम पैसे दे के पढ़ रहे हैं, आप लोग तो फ्री पढ़ रहे हैं। तो जो भी होगी तो मैं आपको जानकारी देता हूं। अभी कल परसों में इसके बारे में जानकारी दूंगा। और जो हमारे पेड स्टूडेंट हैं उनको मैं एपोप्टोसिस का इंट्रोडक्शन और एक्सट्रिंसिक पाथवे ऑफ एपोप्टोसिस पढ़ा चुका हूं। कल मैं इंट्रिंसिक पाथवे को डिस्कस करूंगा। तो एपोप्टोसिस में जो आप पढ़ चुके थे उसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, कैसे एपोप्टोसिस को, एपोप्टोसिस, नेक्रोसिस वगैरह ये सारे पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए थे उनको आप लोग देख लीजिएगा। एक टॉपिक नेक्रोप्टोसिस, ठीक है विवेक, इस पर जरूर विचार करेंगे, तुमने कहा है, मैं जरूर इस पर विचार करूंगा और देखूंगा क्या हो सकता है। तो अभी तुम लोगों से मेरा नमस्कार, आगे हम लोग बहुत जल्द मिलते हैं। सभी लोग, आप लोग तैयारी करते रहें, मे बी एग्जाम जल्दी अनाउंस हो जाएगा कि आपका एग्जाम कब होगा। तो आप लोग प्रॉपर रिवीजन करते रहें, पढ़ते रहें। ऐसा कुछ भी नहीं है कि बहुत सारे पेपर्स में बहुत कुछ कठिन आता है, ये केवल एक परसेप्शन है। आप साइंस में सीधे कॉन्सेप्ट को डिस्कस करें। जैसे भी आपको ध्यान रखना है, जैसे सिंटेलिक अटैचमेंट से आ जाता है तो कैसे सेंस कर लेते हैं, तो इनसफिशिएंट टेंशन है, मीडिएटर कौन है, अरोरा बी काइनेज है, आप ऐसे ध्यान रखें। तो ठीक है।